So hello everyone, good evening सभी को। तो आज हम लोग का लेक्चर नंबर 27 आज हम लोग रीस्टार्ट कर रहे हैं अपना जो GK PYQ series हम लोगों ने स्टार्ट किया था, उसके 26 लेक्चर हो चुके थे और फर्स्ट मई को आपका टेस्ट हुआ था उसका, और उसके बाद फिर आप लोगों का एक वीक तक नहीं हुआ था सेशन because हम लोग का MTS का एग्ज़ाम चल रहा था, तो MTS के हम लोग एग्ज़ाम को रिव्यू कर रहे थे। बाकी आज से आप लोगों के फिर से MTS के एग्ज़ाम चालू हुए हैं। इससे पहले दो से तीन दिन तीन दिनों तक कोई MTS का एग्ज़ाम नहीं था। यूट्यूब पे आपको रिव्यूज़ देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन वो सब फर्जी के रिव्यू थे because कोई एग्ज़ाम था ही नहीं। ठीक है, खैर अब हम लोग रीस्टार्ट करते हैं अपनी ये जो CGL exam को टारगेट करते हुए और बाकी जितने भी हमारे एग्ज़ाम्स बीच में पड़ेंगे सबको टारगेट करते हुए। आपने MTS में देखा कि कितने हम लोगों ने जो 26 लेक्चर्स किए उसका आपको क्या बेनिफिट देखने को मिला आपके SSC MTS exam में। तो इसी को प्रोसीड करते हैं, चीज़ों को रिवाइज़ कर, करेंगे और नई चीज़ें सीखेंगे हर लेक्चर में। अब जैसे धीरे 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 आप आगे बढ़ेंगे तो चीज़ें जो हम लोगों ने पढ़ रखी हैं वो बढ़ती जाएंगी, जो नई चीज़ें हैं वो थोड़ी थोड़ी कम होती जाएंगी। लेकिन मेरा टारगेट यही है कि हम हर लेक्चर में कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा यहाँ से सीख के जाएँ। बाकी जितने भी एस्पिरेंट हैं मैं उनसे सभी से बोलूँगा, अगर आप नए हैं तो प्रोसीड या फिर start from the lecture number one. इसीलिए एक तरह से आप ये बोल सकते हो मैंने अभी टाइम दिया था, आपको टाइम मिल गया था एक हफ्ते का कि जो भी पिछड़ रहा था वो कैचअप कर सकता था। जो हम लोगों ने अभी तक 26 लेक्चर किए हैं उसके साथ प्लेलिस्ट में सारे लेक्चर्स एडेड हैं, हैंड रिटन नोट्स बाकायदा आपको मिल रहे हैं वेल अरेंज फॉर्मेट में, एकदम सिंपल फॉर्मेट में। अगर फिर भी आप उन चीज़ों को, फिर भी अगर आप जीके में अब रोते हैं कि एसएससी में जीके नहीं कर पाते हैं तो फिर ये आपकी गलती है, because सारी चीज़ें मैं अपने साइड से कर रहा हूँ। बस आपको कंटिन्यू रहना है, नोट्स को रिवाइज करते रहना है, and that's good, all right. ठीक है, चलो दरोगा हप्पू सिंह, मंजीत, जानवी सभी को गुड इवनिंग। स्टार्ट करते हैं। अब कोई बातचीत नहीं, बातचीत होगी वीडियो के एंड में। आप सिर्फ और सिर्फ तुम आंसर दोगे, कमेंट में पार्टिसिपेट करोगे, जो भी यहाँ पे मैं चीज़ें पूछूंगा। इसी वजह से मैं यहाँ पे लाइव सेशन रख रहा हूँ ताकि मेरा भी इंटरेक्शन रहे आप लोगों के साथ। और इंटरेक्शन का मतलब ये नहीं पॉजिटिव वे में इंटरेक्शन होना चाहिए, तो आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि ये याद आ रहा है, वो याद आ रहा है। यानी आपको चीज़ें एक, एक घंटे में, अगले एक घंटे में पूरा जीके रिवाइज़ कर लेना है एकदम बेस्ट प्रोडक्टिविटी के साथ। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन है, Warren Hastings became the first governor general of India in which year? Warren Hastings किस वर्ष भारत के पहले, एक्चुअल में भारत के नहीं, यहाँ पे होगा Warren Hastings became the first governor general of not India, of Bengal. Warren Hastings किस वर्ष बंगाल के, ठीक है, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल बने, ये आपका क्वेश्चन होना चाहिए। तो ऑप्शन है 1773, 1757, 1783 या फिर 1767। तो सबसे पहले अब यहाँ पे आपको क्या रिकॉल होना चाहिए, सबसे पहले तो ये याद आना चाहिए कि फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल कौन था। एक सेकंड, ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको ये याद आना चाहिए कि who was the first governor of Bengal, यानी कि बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? तो ये कौन था पहले बताइए, रिकॉल करिए। तो ये थे हमारे रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव थे। अब इसके बाद हुआ क्या, ये जो गवर्नर ऑफ जनरल की पोजीशन है इसको चेंज करके कर दिया गया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। किसके थ्रू चेंज कर दिया गया सर इसको? इसको चेंज किया गया 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था उसके थ्रू। रेगुलेटिंग एक्ट का मतलब क्या है, किसी चीज़ को रेगुलेट किया जा रहा होगा। हाँ, जो कंपनी थी East India Company, British East India Company, उसके अफेयर्स को रेगुलेट करने के लिए सबसे पहला जो एक्ट आया था वो 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट था, जिसने कि गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बनाया। साथ ही साथ इसने एक supreme court at Calcutta establish किया। सुप्रीम कोर्ट एट कैलकाटा, ये याद रखना है। तो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल उस समय बना सबसे पहला वॉरेन हेस्टिंग, क्योंकि उस समय governor of Bengal Warren Hasting था, इसीलिए वो पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन गया 1773 के एक्ट के through, option number first. Warren Hasting के बारे में हमने और भी बहुत कुछ पढ़ा है। क्या क्या हमने इसके बारे में पढ़ा है? हमने ये पढ़ा है कि इसने जो डुअल गवर्नमेंट है उसको ख़त्म किया था, ठीक है, अबॉलिश किया था डुअल गवर्नमेंट को, जिस, जिसको किसने इंट्रोड्यूस किया था? इसको इंट्रोड्यूस किया था क्लाइव ने, इंट्रोड्यूस्ड बाय क्लाइव। कब? याद करो 1757 में क्या हुआ था? बैटल ऑफ प्लासी हुआ था। प्लासी का युद्ध हुआ था किसके बीच में? नवाब सिराजुद्दौला और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में, जिसमें कि ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई थी, जिसमें कि ब्रिटिश फोर्सेस को क्लाइव ने ही लीड किया था, ठीक है, क्लाइव ने ही इसको लीड किया था। फिर बैटल ऑफ बक्सर हुआ था, बक्सर का युद्ध 1764 में, जिसमें हेक्टर मुनरो ने, हेक्टर मुनरो ने ब्रिटिश फोर्सेस को लीड किया, अगेन ब्रिटिशर जीते। और यहाँ से क्लाइव ने डुअल गवर्नमेंट स्टार्ट की। कैसे? दीवानी फंक्शंस और निजामत फंक्शंस। निजामत जो पुलिस का फंक्शन है वो दे दिए इन तीनों को, ठीक है, एक तरह से आप बोल सकते हो शाह आलम को, और यहाँ पे जो दीवानी फंक्शंस हैं वो खुद के पास रखे, यानी ब्रिटिशर्स के पास रखे खुद। और इस डुअल गवर्नमेंट का जो एंड किया था वो वॉरेन हेस्टिंग ने किया था, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि who was the first governor general of India, who was the first governor general of India and also the last governor general of India. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा जो है ट्रिकी हो जाता है इस सेंस में, because first governor general of India no doubt आपका माउंट बैटन होगा। कौन होगा? सॉरी माउंट बैटन बोल रहा हूँ, बेंटिक होगा, ठीक है, विलियम बेंटिक होगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, और होता भी नहीं है इसमें, डाउट होता है लास्ट वाले में, ठीक है। विलियम बेंटिक के रिगार्डिंग हमने क्या क्या याद किया था, जल्दी से रिकॉल करिए। इसने सती प्रथा को 1829 में ख़त्म किया था, इसने सर्किट कोर्ट्स को अबॉलिश किया था, ठीक है, और इसने एक, एक तरह से इंग्लिश एजुकेशन को भी स्टार्ट करने में इसका मेन रोल था। लास्ट गवर्नर जनरल में जब बात आती है ना, तो यहाँ पे माउंट बैटन भी आंसर हो सकता है, माउंट बैटन भी और सी राजगोपालाचारी भी आंसर हो सकता है। सी राजगोपालाचारी कैसे हो सकता है? क्योंकि C Rajagopalachari was the only Indian to be elected for the post of governor general of India. ये पहले भारतीय गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे और आखिरी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी थे। इसके बाद इस पोस्ट को ख़त्म कर दिया गया था। एक्चुअली में इनको ये थे माउंट बैटन को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया था, लेकिन फिर हम आज़ाद हो गए, सब कुछ हमने कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट करने के बाद इनको हटा दिया। तो ये आखिरी British governor general of India थे। ये सी राजगोपालाचारी हमारे पहले Indian governor general of India थे और आखिरी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया भी थे ये। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। In hockey what is the meaning of the signal if the umpire points both arms horizontally towards the goal? यानी कि जैसे कि ये हमारे मान लेते हैं हॉकी के रेफरी हैं, ये दोनों हाथ जो है अपने एक साइड को पॉइंट कर रहे हैं, तो उसका मतलब क्या होगा? Penalty corner, penalty stroke, free hit या फिर गोल स्कोर। जल्दी से बताइए। गुड इवनिंग सभी को, ठीक है, और गुड इवनिंग गुड मॉर्निंग अब करते रहना बाद में, लेकिन अभी आंसर्स दो क्वेश्चन के, ठीक है। हाँ वो भी करेंगे, ठीक है, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन आराम आराम से, धीरे धीरे से, ठीक है। चलो, तो यहाँ पे बात कर रहा है कि इस तरह से अगर ये दोनों हाथों को सिग्नल करेगा हॉरिजॉन्टली, दैट मीन्स वो एक है आपका पेनल्टी कॉर्नर, मतलब कुछ ना कुछ फॉल्ट हुआ है, मिसकंडक्ट हुआ, जिसकी वजह से पेनल्टी कॉर्नर मिला, मिला है दूसरे टीम को, तो इस तरह से होगा। अगर यहाँ पे मैं कुछ और आपको बता देता हूँ जो आपके एसएससी एग्जाम से पूछे गए हैं, जैसे कि अगर जो हमारा हॉकी का आ, जो रेफरी है वो कमर पे अपने हाथ रख ले, ठीक है, अगर अपने कमर में हाथ रख ले दैट विल शो मिसकंडक्ट, ठीक है। इसको आप अपने अनुसार रखें, लिखेंगे कि अगर कमर पे हाथ रख लिए, ठीक है, वेस्ट पे अगर दोनों हाथ रख लिए तो that will be a misconduct. अगर उसने हैंड क्रॉस कर लिए इस तरह से, ठीक है, किस तरह से मैं दिखाऊं, इस तरह से, ठीक है, इस समय समझ रहे हैं आप, तो ये क्या दिखाएगा, अगर हैंड क्रॉस कर लिए कि किसी ने इंटरफेरेंस किया है, ये दिखाता है इंटरफेरेंस को, ठीक। और अगर गोल होता है तो एक हाथ से जो हमारा रेफरी है वो पॉइंट करेगा एक हाथ से गोल की तरफ, गोल पोस्ट की तरफ। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, और यही नहीं, अब हॉकी से आपको क्या क्या याद आना चाहिए। हॉकी से मैंने आपको कुछ टर्म्स लिखवाए थे, वो टर्म्स याद आने चाहिए। हॉकी से आपको याद आना चाहिए सुल्तान अजलान शाह और सुल्तान, हाँ, जो अभी कहाँ पे होता है, मलेशिया में, ठीक है। और सुल्तान अजलान शाह के अलावा अभी रिसेंट में, अभी MTS का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी पूछा था, ठीक है, कि किस, ये तो चलो मैं बताता हूँ, ऑस्ट्रेलिया को हराया था, ठीक है, वो कौन सा कप था जो कि वो भी आपका मलेशिया में ही होता है, ऑस्ट्रेलिया को हरा के इंडिया ने जीता था, बताइए जल्दी से। सुल्तान अजलान शाह कप की तरह होता है वो, बताइए जल्दी से। और टर्म्स मैंने आपको बताया थे स्कूप, मैंने आपको बताया था ड्रिबल, और मैंने आपको एक बताया था टर्म एस्ट्रोटर्फ, ठीक है। एस्ट्रोटर्फ क्या होता है? एस्ट्रोटर्फ होता है जो आपका सिंथेटिक कोर्ट, पहले ग्रास कोर्ट में खेला जाता था हॉकी का जो मैच था, लेकिन अभी सिंथेटिक कोर्ट में खेले जाते हैं और उसको हम बोलते हैं एस्ट्रोटर्फ, ठीक है। हम्म, जोहान खान कप नहीं, सुल्तान ऑफ जौहर कप, जोहान खान नहीं भाई, सुल्तान जौहर कप, ठीक है। ये इंडिया ने अभी रिसेंट में जीता। सुल्तान जौहर कप और सुल्तान अजलान शाह दोनों मलेशिया में होते हैं और इस सुल्तान जौहर कप इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को हरा के अभी जीता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Dash port situated at the head of Gulf of Kutch has been developed as a major port to cater to the needs of western and north western parts of the country and also to reduce the pressure at the Mumbai port. थोड़ा सा दिमाग यहाँ पे लगाइए, यहाँ पे कच्छ की खाड़ी के शीर्ष पे स्थित Gulf of Kutch, Gulf of Kutch क्या है? तो ये है हमारा, ये गल्फ ऑफ कच्छ है और ये जो यहाँ पे आप देखते हो ये गल्फ ऑफ कैम्बे है। ये क्या है? गल्फ ऑफ कैम्बे, जिसको गल्फ ऑफ खंबात के भी नाम से जाना जाता है, और ये गल्फ ऑफ कच्छ है हमारा। अब यानी कि वेस्टर्न कोस्ट में ये पोर्ट की बात हो रही है और मैंने आपको पोर्ट सारे लिखवाए हैं, याद करवाए हैं। याद करिए भारत में कितने मेजर पोर्ट हैं, बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में, भारत के कितने मेजर पोर्ट, कितने मेजर बंदरगाह हैं। तो ये टोटल इनकी संख्या है थर्टीन, तेरह मेजर पोर्ट हैं। और ये तेरह मेजर पोर्ट मैंने आपको दिखाए थे। ये कांडला में है गुजरात में, जिसका नाम दो हज़ार सत्रह में चेंज करके दीनदयाल पोर्ट रख दिया गया था। इसके रिगार्डिंग मैंने बताया था ये एक तरह का टाइडल पोर्ट है। टाइडल पोर्ट मतलब यहाँ पे जो water level rise and fall होता है that is due to the movement of tides. Mumbai port है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, जिसको हम नावा शेवा भी बोलते हैं, नावा शेवा पोर्ट। मोरमुगांव जो कि आपका गोवा में है, न्यू मैंगलोर जो कि आपका कर्नाटका में है, कोचिन आपका केरल में है, टूटीकॉर्न कहाँ पे, टूटीकॉर्न एन्नोर चेन्नई, तमिलनाडु में तीन मेजर पोर्ट हैं, तीन मेजर पोर्ट हैं तमिलनाडु में। ऑर्डर आप याद रख लो एन्नोर। और इन जितने भी तेरह मेजर पोर्ट हैं इनमें से जो एन्नोर वाला है ना, एन्नोर जिसको हम कामराजकर पोर्ट भी बोलते हैं, ये आपका पूरी तरह से गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है। सारे गव-, सारे जितने भी हमारे मेजर पोर्ट्स हैं बारह, उस मतलब इसको छोड़ के, एन्नोर को छोड़ के, वो सारे के सारे गवर्नमेंट में उसकी गवर्नमेंट की मेजर होल्डिंग है, फिर ऑलमोस्ट पूरी, अ, शेयर होल्डिंग है। एन्नोर में major share holding private players के हाथ में है। विशाखापट्टनम जो कि आपका याद रखना डीपेस्ट लैंड लॉक्ड पोर्ट है, सारी चीज़ें मैंने बताई थी लैंड लॉक्ड का मतलब क्या होता है, लैंड लॉक्ड पोर्ट है। पारादीप कहाँ पे, उड़ीसा में, और कोलकाता और हल्दिया दोनों अलग हैं, और ये दोनों कहाँ पे, वेस्ट बंगाल हल्दिया में। और जो हल्दिया है ये आपका एक रिवराइन पोर्ट है, ये चीज़ आपको याद रखना है। अब यहाँ बात हो रही है गल्फ ऑफ कच्छ की, यानी वेस्टर्न कोस्ट का पो-, पोर्ट होगा, तो भाई आपका कोलकाता नहीं हो सकता है, ठीक है। कांडला, अहमदाबाद कोई पोर्ट ही नहीं है मेजर पोर्ट। आंसर होगा यहाँ पे option number third Kandla port. Kochi तो बहुत नीचे है, कोची यहाँ पे याद रखना कोची को हम क्वीन ऑफ, ठीक है, क्वीन ऑफ अरेबियन सी के नाम से जानते हैं। कोचिन पोर्ट को क्वीन ऑफ अरेबियन सी के नाम से भी जानते हैं, ठीक। ये सारे पोर्ट्स आपको पता होने चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In ancient times the area to the south of the Ganga was known as. प्राचीन काल में गंगा के दक्षिण के क्षेत्र को डैश के रूप में जाना जाता था, मत्स्य, कौशल, मगध या फिर अंग। अब ये जो लाइन है आपकी डायरेक्टली एनसीईआरटी से उठाई गई है। अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखें, लोके in ancient times the area along these rivers to the south of the Ganga was known as Magadh. तो वही मैं चीज़ दिखाने के लिए आपको ये स्क्रीनशॉट लेके आया हूँ कि डायरेक्टली एनसीईआरटी से क्वेश्चन उठा है। आंसर हुआ यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड मगध। अब इसके रिगार्डिंग हमें पता होनी चाहिए सारे जो हमारे महाजनपदास थे उस उनकी कैपिटल, क्योंकि हर एग्जाम में जैसे अभी एमटीएस एग्जाम भी हो रहा है तो उसमें भी जितने दिनों में हुआ उसमें आई थिंक दो शिफ्ट में ये पूछा गया था कैपिटल। आई थिंक एक में तो वज्जी की कैपिटल पूछी गई थी, हम लोगों ने रिव्यू किया था, वैशाली है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट, और ये मैंने इंपॉर्टेंट मार्क करवाई थी आपको, वज्जी, मल्ला, अवंती, मत्स्य, कुरु, पंचाल, कौशल, वत्स, मगध और अंग, ठीक है। ये जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अंग की है चंपा, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। खैर मगध, राजगृह, वत्स, कौशाम्बी, कौशल, श्रावस्ती, पंचाल, ये भी उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, बट फिर भी देख लो, ठीक है। इसको आप इंपॉर्टेंट वाले उससे हटा सकते हो, ठीक है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर अगर हम बात करें कुरु, इंद्रप्रस्थ, मत्स्य, विराटनगर, अवंती, उज्जैन, वज्जी, वैशाली, मल्ला, कुशीनारा, ठीक है, ये सारे जो हैं इंपॉर्टेंट वाले हैं जो यहाँ पे मैंने टिक करी है, ये आपको याद होने चाहिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the headwords the head waters of the river Ganga is called. Ganga नदी के ऊपरी जलधारा को क्या कहा जाता है? मंदाकिनी, अलकनंदा, भागीरथी या फिर सुरसरी। तो इसको कहते हैं भागीरथी। अब कंफ्यूजन हो सकता है अलकनंदा और भागीरथी में, लेकिन यहाँ पे आपको एक पूरा डायग्राम दिखाता हूँ, यहाँ पे ध्यान से देखिए। जो हमारी भागीरथी है वो गंगोत्री से यहाँ से ग्लेशियर से निकलती है। ये है आपकी अलकनंदा, ठीक है, ये जो यहाँ पे आप देख पा रहे हो जो बद्रीनाथ से निकल रही है। एक्चुअल में अगर ग्लेशियर पूछ लेना तो भागीरथी तो गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, बहुत आसान है, लेकिन अलकनंदा निकलती है, याद रखिएगा, सातों पंथ ग्लेशियर से, सातों पंथ हिमनद से, ठीक। अब ये अलकनंदा इधर यहाँ से आएगी और बहुत सारी रिवर्स इससे मिलेंगी। सबसे पहले तो मुख्यतः भागीरथी इससे मिलेगी देवप्रयाग पे, जहाँ पे दो नदियाँ मिलती हैं that is called as Dev, that is called as Prayag. और जो दो नदियों के बीच का रीजन होता है, ये जो रीजन होता है इसको क्या बोलते हैं जरा बताइए कमेंट में। तो भागीरथी क्लियर है, भागीरथी से मिलती है देवप्रयाग पे। देन यहाँ से आएगी आपकी केदारनाथ से मंदाकिनी, उससे मिलेगी रुद्रप्रयाग में। फिर ये आएगी आपकी पिंडर रिवर जिससे कर्णप्रयाग में मिलेगी। देन यहाँ से आएगी नंदाकिनी जिससे यहाँ पे नंदप्रयाग मिलेगी। तो नंदाकिनी को नंदप्रयाग मिलेगी, वो आपसे नहीं पूछेगा क्योंकि ये आसान है। अब ये कैसे याद रखेंगे, रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी से मिलेगी और पिंडर से कर्णप्रयाग मिलेगी। तो ऐसे याद रख लो एम आर, ठीक है, नेवी में एक एग्जाम होता है एम आर करके, ठीक है, या फिर एम आर एक पोस्ट भी होती है आई थिंक प्राइवेट कॉर्पोरेट उसमें, तो एम आर करके याद रख सकते हो मंदाकिनी से रुद्रप्रयाग में।
और पीके याद रख सकते हो, पिंडर रिवर से मिलती है कर्णप्रयाग में, एमआर और पीके। बाकी आई थिंक भागीरथी और अलकनंदा दोनों जो देवप्रयाग में मिलती हैं, ये तो आपको पता ही होगा। तो मिल कौन रही है? अलकनंदा कॉमन है सब में, सब में कॉमन अलकनंदा है। अलग क्या है? भागीरथी मिल रही तो देवप्रयाग में, मंदाकिनी मिल रही तो रुद्रप्रयाग में, और अगर पिंडर मिल रही है तो कर्णप्रयाग में। इतनी चीज़ क्लियर। और अलकनंदा निकलती कहाँ से है? सातों पंथ ग्लेशियर से निकलती है। ये यमुनोत्री से, यमुनोत्री में हमारा बंदर पुंछ रेंज या फिर बंदर पुंछ ग्लेशियर है जहाँ से निकलती है यमुनोत्री, यानी Yamuna river, sorry Yamuna river, और आपसे गंग, गंगा से मिलती है कहाँ पे? प्रयागराज में। इस रीजन को, जो दो नदियों के बीच का जो रीजन होता है उसको दोआब बोला जाता है, ठीक। अब यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, भागीरथी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक नया टाइप यहाँ पे आप बोल सकते हैं इंट्रोड्यूस किया मैंने, जो काफ़ी रिपीट हुआ था अभी रिसेंट एग्जाम में, और ये अभी तक हम लोगों ने नहीं किया है, आगे आने के काफ़ी चांसेस है। Flute instruments come under which type of instrument category? जो बांसुरी वाद्य हैं वो किस प्रकार के वाद्य यंत्रों की श्रेणी में आते हैं? घन वाद्य, तटवाद्य, सुशिर वाद्य या फिर अवनाद। तो जो हमारा नाट्य शास्त्र है ना, बताइए जल्दी से किसने लिखा है नाट्यशास्त्र को? तो जो हमारा नाट्य शास्त्र है इसमें different musical type, different types of musical instruments को डिफरेंट नाम दिया गया है। जैसे कि जो स्ट्रिंग्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनमें कि स्ट्रिंग्स होती हैं उसको तंतु बोलते हैं। जिसमें हॉलो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे आप उससे रिलेट करो इसको, वो क्या होता है गिटार। गिटार में क्या होता है, वो हॉलो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है ना, वो स्ट्रिंग भी है अगर देखें तो, मतलब कहीं थोड़ा सा हॉलो हो चीज़ तो उसको बोलते हैं सुसिर, ठीक है, एरोफोन। घन की अगर बात करें, घन, तो सॉलिड म्यूजिकल जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो घन की कैटेगरी में आते हैं, और जो कवर्ड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो अवनाधा की कैटेगरी में आते हैं। तो अब खुद ही यहाँ पे सोचिए, फ्लूट, फ्लूट जो बांसुरी है वो क्या है, हॉलो है, खोखली है, एरोफोन है वो एक तरह का, ठीक है, उसमें आप एयर डालते हो तभी तो वो बजता है। तो ये किस कैटेगरी में आएगा, ये आपका सुशिर वाद्य में आएगा। जो स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसमें स्ट्रिंग्स होती हैं, जैसे कि अगर मैं मान लूँ बोल दूँ सितार वगैरह, तो वो आपके तंतु में आएंगे। याद कैसे रखेंगे, टंट टन टन टना टन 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 टारा, टन टनाती कौन सी चीज़ है जिसमें कि स्ट्रिंग्स होती हैं, ठीक है। सुसिर जिसमें कि आप सांस भर रहे हो, ठीक है, सांस, एयर, सांस, हॉलो होगा वो चीज़, ठीक है, तो उससे आप रिलेट कर सकते हो। घन, घनी कोई कौन सी चीज़ होती है, घनी जिसमें बहुत ज़्यादा बहुत पास पास एक तरह से मॉलिक्यूल्स होते हैं, और जहाँ पास पास मॉलिक्यूल होते हैं आपको ये पता है तीन प्रमुख या फिर वैसे तो पांच स्टेट्स ऑफ मैटर होते हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। हमारे पांच स्टेट ऑफ मैटर होते हैं। आपको पता है सॉलिड, लिक्विड, गैस हमारे प्राइमरीली तीन स्टेट्स ऑफ मैटर हैं, जिसमें कि सॉलिड में जो हमारे मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत पास पास होते हैं, यानी कि घने होते हैं, तो उससे आप रिलेट कर सकते हो सॉलिड म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। अवनाद होता है जिसमें कि कवर होता है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। अच्छा मुझे ये बताइए, सॉलिड, लिक्विड, गैस किसमें किसमें हाँ चलो, solid gas, solid liquid gas vacuum, इसमें से सबसे तेज स्पीड ऑफ साउंड किस में होती है? सॉलिड में, लिक्विड में, गैस में या फिर वैक्यूम में स्पीड ऑफ साउंड सबसे ज़्यादा किस में होगी? तो आंसर आप समझ गए थर्ड। नाट्यशास्त्र किसने लिखा है? भरत मुनि जी ने। भरतनाट्यम के जो हमें ओरिजिन्स मिलते हैं वो नाट्यशास्त्र में ही मिलते हैं, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर हम बात करें सॉलिड लिक्विड गैस में तो सबसे ज़्यादा स्पीड सॉलिड में होती है, देन लिक्विड में होती है, देन गैस में होती है किसी भी साउंड वेव की। और साउंड जो वेव होती है वो वैक्यूम में निर्वात में ट्रैवल नहीं कर सकती है। आप कमेंट बताइए साउंड वेव लॉन्गिट्यूडनल होती है या फिर ट्रांसवर्स होती है, ये आपको बताना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following bills can be initiated only in the Lok Sabha. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा विधेयक केवल लोकसभा में ही शुरू किया जा सकता है? Private members bill, money bill, constitutional amendment bill या फिर गवर्नमेंट बिल, बताइए। तो इसका आंसर होगा याद रखना साउंड वेव्स जो है हमारी लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। दैट मीन्स कि जो हमारे पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम है they vibrate parallel to the direction of the propagation of the wave. Wave अगर इस तरह चल रही है तो दे वो जो है उसी डायरेक्शन में चलते हैं। अगर हम लाइट वेव्स की बात करें तो लाइट वेव्स हमारी ट्रांसवर्स होती हैं, ट्रांसवर्स, ठीक है, ट्रांसवर्स होती हैं। और इसमें हमारे जो मीडियम के पार्टिकल्स हैं वो आपके क्रस्ट एंड ट्रफ में यानी कि परपेंडिकुलरली वाइब्रेट करते हैं। ठीक, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following bills can be initiated only in the Lok Sabha. तो हमारे डिफरेंट टाइप के बिल होते हैं। एक तो हमारा बिल होता है ऑर्डिनरी बिल, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे मैं डील करूँगा ऑर्डिनरी बिल से। एक तो होता है ऑर्डिनरी बिल, दूसरा होता है मनी बिल और तीसरा होता है हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल यानी संविधान संशोधन विधेयक। पूरा ध्यान से समझिए, ऑर्डिनरी बिल दो तरह के हो सकते हैं, एक तो पब्लिक बिल, पब्लिक बिल और दूसरा होता है प्राइवेट मेंबर बिल या फिर private bill. Public bill, private bill. अब ये पब्लिक बिल प्राइवेट बिल क्या होता है? तो जो बिल कोई मिनिस्टर लाता है उसको पब्लिक बिल बोलते हैं, जो बिल प्राइवेट मेंबर लेके आता है उसको प्राइवेट बिल बोलते हैं। प्राइवेट मेंबर कौन होते हैं? प्राइवेट मेंबर वो मेंबर होते हैं जो मिनिस्टर नहीं होते हैं। नोट कर लीजिए इसको। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं इसका मतलब ये मत समझिएगा कि जैसे कांग्रेस के जितने भी हों सारे प्राइवेट मेंबर हैं। हाँ बिल्कुल, कांग्रेस के सारे जो मेंबर होंगे वो जितने भी होंगे, बिकॉज कांग्रेस अभी मेजोरिटी में नहीं है, कांग्रेस सरकार नहीं, तो सारे मेंबर प्राइवेट मेंबर होंगे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो बीजेपी वाले होंगे वो सारे पब्लिक मेंबर में होंगे ना। बीजेपी का मतलब वो नहीं हो गया। अभी देखो बीजेपी से काफ़ी सारे सांसद गए होंगे वहाँ पे, लेकिन एक सेकेंड, लेकिन सब कोई तो मिनिस्टर नहीं बना होगा ना, तो जो मिनिस्टर नहीं बना होगा वो अभी भी प्राइवेट मेंबर ही कहलाएगा। यानी प्राइवेट मेंबर वो है जो मिनिस्टर नहीं है, बात खत्म। ठीक, मुझे ये बताइए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एक लिमिट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, कितनी है और किस अमेंडमेंट से उस लिमिट को रखा गया था? ठीक, तो समझ गया प्राइवेट मेंबर बिल कौन है। अब पब्लिक बिल लाने के लिए सात दिन का बस नोटिस देना होता है, और प्राइवेट में बिल लाना है तो एक महीने का पहले नोटिस दो, तब कहीं जाके पास करवा सकते हो, और इसके पास होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। प्राइवेट मेंबर बिल आज तक आज़ादी के बाद सिर्फ चौदह बिल ही पास हुए हैं। प्राइवेट बिल की अगर बात करें, धन विधेयक यानी मनी बिल कौन से आर्टिकल में सबसे पहली बात तो अनुच्छेद 110 में बात कर, की जाती है इसकी। ये सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में आ सकता है। स्पीकर जो है लोकसभा का वो सर्टिफाई करता है कि any bill as money bill. ठीक, राज्यसभा इसको सिर्फ चौदह दिनों के अंदर इसमें रिएक्ट करना होता है, इसमें अमेंड नहीं कर सकता है। हाँ, it can propose the amendment, it can propose the amendment. अगर मैं ये लिख देता हूँ तो सही होता है, लेकिन अगर मैं ये लिख दूँ इसी इसी की जगह Rajya Sabha can amend the money bill, गलत। Rajya Sabha can propose the amendment, सही। क्यों? क्योंकि वो लोकसभा के ऊपर डिपेंड करेगा उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करते है करता है या फिर नहीं करता है। अगर करता है वेल एंड गुड, पास हो जाएगा, प्रेसिडेंट के पास जाएगा। नहीं वो मानता है तो भी वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा। अब प्रेसिडेंट के पास इसमें no suspensive veto, suspensive veto वो वीटो होता है जिसका यूज करके प्रेसिडेंट बिल को वापस लौटा सकते हैं, रिकंसिडर करने के लिए बोल सकते हैं। मनी बिल में वो नहीं बोल सकते हैं बिकॉज प्रेसिडेंट का प्रायर रिकमेंडेशन लिया जाता है मनी बिल को इंट्रोड्यूस करने के लिए, ये आपको पता होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल की अगर बात करें, आर्टिकल नंबर 368 में आता है, इसमें नो प्रेसिडेंट का प्रायर रिकमेंडेशन नीडेड जिस तरह से मनी बिल में चाहिए होता है, इसमें लोकसभा राज्यसभा कहीं पे भी आ सकता है, लेकिन राज्य की विधानसभा या विधान परिषद में नहीं आ सकता है। इसको हमें विशेष बहुमत से पास करवाना होता है, एटलीस्ट स्पेशल मेजॉरिटी से पास करवाना होता है। आर्टिकल नंबर 368 पार्ट नंबर 20 में दिया है, और किस कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है ये आप बताएंगे मुझे। और हम्म, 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 पहला कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, पहला संविधान संशोधन कब हुआ था ये आपको बताना है। और एक चीज़ इसमें ये याद रखना कि इसमें नो जॉइंट सिटिंग का प्रोविजन, इसमें जॉइंट सिटिंग संयुक्त बैठक नहीं पॉसिबल है। अगेन मनी बिल में no joint sitting, joint sitting possible नहीं है, ऑर्डिनरी बिल में बिल्कुल पॉसिबल है। आज तक जॉइंट सिटिंग मात्र तीन बार बुलाई गई है, जिससे एक से आपका prevention of terrorism bill pass किया गया था, एक से आपका डाउरी प्रोहिबिशन बिल पास किया गया था, और आपसे एक, एक बैंकिंग वाला एक एक्ट था उसको पास किया गया था। तीन पास किए गए थे अभी तक, ठीक है। और जॉइंट सिटिंग पॉसिबल नहीं है। जॉइंट सिटिंग संयुक्त बैठक की अगर बात करें कौन बुलाता है, तो याद रखना इसको बुलाता है, एक सेकेंड, इसको बुलाता कौन है? इसको बुलाता है आपका राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट कॉल्स या फिर समन्स दी जॉइंट सिटिंग, और इसकी अध्यक्षता कौन करता है, प्रिसाइड कौन करता है, ये आप कमेंट में बताएंगे जल्दी से। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल की बात करें, साउथ अफ्रीका के कॉन्स्टिट्यूशन से ही हमने इस चीज़ को बोरो किया है। ओनली इन लोकसभा, खत्म, ठीक। प्राइवेट मेंबर बिल दोनों में आ सकता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल दोनों में आ सकता है, गवर्नमेंट बिल यानी पब्लिक बिल वो दोनों में आ सकता है। पब्लिक बिल गवर्नमेंट बिल बात एक ही है। और इसकी अध्यक्षता करता है याद रखना लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का स्पीकर। अगर लोकसभा का स्पीकर नहीं होगा तो डेप्यूटी स्पीकर ऑफ लोकसभा आएगा। और मैं आपसे सवाल पूछता हूं, अगर मान लीजिए डेप्यूटी स्पीकर भी नहीं है लोकसभा का, तब कौन आएगा, ये आप कमेंट में बताइए जरा। Which of the following is a strong reducing agent used to reduce aldehydes, ketones, esters, carboxylic acid and chlorides, carboxylic acid and even carboxylate salts to alcohol? यानी सबको रिड्यूस करना है, ऑक्सीडाइज नहीं करना है, रिड्यूस करना है। सबसे बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा होगा? Calcium hydride, titanium hydride, lithium aluminium hydride या फिर बिस्मथ हाइड्राइड? आपको बताना है जल्दी से। बिल्कुल सही, राघव ने सही बताया, डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। क्यों? क्योंकि चेयरमैन ऑफ राज्यसभा कभी भी जॉइंट सिटिंग को प्रिसाइड नहीं कर सकता है। कारण पूछ ले क्यों, तो बोल देना कि राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है, जो कोई और नहीं वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही है, वो किसी भी सदन का सदस्य नहीं है। He is not the member of either house, neither Lok Sabha nor Rajya Sabha. ठीक, और इसीलिए अगर उसका रिमूवल का रेजोल्यूशन चल रहा होगा ना, तो वो हाउस में नहीं बैठ सकता है और ना ही वोटिंग कर सकता है। ठीक, तो यहाँ पे हमें रिड्यूस करना है। Calcium hydride, titanium hydride, lithium, lithium aluminium hydride, ये आपका सही आंसर होगा option number third, lithium aluminium hydride को हम यूज़ करेंगे रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे। आप मुझे ये बताइए कि ऑक्सीडाइजिंग नहीं, अभी मुझे ये बताइए, जैसे हम हाइड्रोजनेशन करते हैं, ठीक है, हाइड्रोजनेशन रिएक्शन क्या होती है? हाइड्रोजनेशन रिएक्शन वो होती है जहाँ पे हम अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन से सैचुरेटेड को बनाते हैं, ठीक है, अनसैचुरेटेड से सैचुरेटेड को बनाते हैं, ठीक। इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम हाइड्रोजन को ऐड करते हैं, तभी तो डबल और ट्रिपल बॉन्ड टूटेंगे जब हम हाइड्रोजन को ऐड करेंगे। तो हम ये करते हैं एक कैटलिस्ट। अब ये क्या था, ये भी तो कैटलिस्ट ही थे जिसकी हम बात कर रहे थे, ये कैटलिस्ट अभी तरह से बोल सकते हो। तो यहाँ पे हम किसको कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ करते हैं हाइड्रोजनेशन के लिए? कैटलिस्ट वो होते हैं जो किसी रिएक्शन को फेवर करते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है। साथ ही साथ आपको पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स कौन कौन से होते हैं, पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स कौन कौन से होते हैं ये आपको बताना है जल्दी से। तो अगर हम बात करें, यहाँ पे हम यूज़ करते हैं पैलेडियम, प्लैटिनम, निकल, इनमें से कोई यूज़ कर लेते हैं। और पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं के एम एन ओ फोर यानी कि पोटेशियम परमैंगनेट, पोटेशियम डाइक्रोमेट यानी K two C R two O seven, ये यूजुअली हम यूज़ करते हैं as the powerful oxidising agent. यानी अगर हमें अल्कोहल से एसिड बनाना है, अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप ओ एच, एसिड का functional group C double O H, ईस्टर का functional group C double O R, ketone का functional group C double O, ये होता है। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे अल्कोहल, ये है आपका एसिड, ये है आपका ईस्टर। ईस्टर क्या होते हैं? स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड्स होते हैं। और ये है आपका कीटोन। अल्डिहाइड क्या होते हैं? ये होते हैं अल्डिहाइड सी एच ओ, ठीक है, ये होते हैं आपके अल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप, ठीक। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, पता नहीं क्यों एकदम से रैंडम याद आ रहा है, एक क्वेश्चन बताओ, आ, किसको हम फोटोग्राफी में यूज़ करते हैं? वो कौन सी चीज़ है जिसको हम फोटोग्राफी में यूज़ करते हैं, प्लस उसी को हम एज एन एंटीडोट यूज़ करते हैं फॉर दी साइनाइड पॉइजनिंग अगर हो जाती है तो। बताओ, देखते हैं कितना तुमने रिवाइज किया है। Which of the following Chola ruler built a temple for goddess Nishumbha Sudini? निम्नलिखित में से किस चोल शासक ने देवी निशुंभासुदिनी के लिए एक मंदिर बनवाया था? विजयालया, राजेंद्र टू, राजे, राजा राजा वन या फिर आदित्य वन। तो हमने चोला आर्किटेक्चर देखा, काफ़ी सारे टेम्पल्स देखे, काफ़ी क्या तीन टेम्पल देखे प्राइमरली जो आपके यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूडेड हैं। उसमें थे हमारा था, एक था बृहदेश्वर था, दूसरा भी बृहदेश्वर था, एक था वो तंजावुर में या फिर तंजौर में, एक कहाँ पे था, एक था गंगई कोंडा चोलापुरम में, ठीक है, और तीसरा था हमारा ऐरावतेश्वर। हमने इसके बारे में तो नहीं सुना। इसको किसने बनवाया था? इसको बनवाया था राजा राजा वन ने, राजा राजा वन ने बनवाया था। इसको जो है, जो हमारा गंगा यानी कि नॉर्दर्न साइड में एक्सपेडिशंस करने के बाद हमारे राजेंद्र वन ने इसको बनवाया था, जिनको हम नेपोलियन ऑफ साउथ इंडिया के नाम से जानते हैं, ठीक है, राजेंद्र वन ने बनवाया था। और इसको जो ऐरावतेश्वर था, ठीक है, ऐरावतेश्वर था, इसको बनवाया था राजा राजा सेकंड ने। अब अगर इन्होंने बनवाया होता इसको भी निशुंभासुदिनी को, तो मैंने आपको पढ़ाया होता। ये मैं आपको बता रहा हूँ, अगर मान लेते कि आपने, आपको ये क्वेश्चन नहीं आता था, सिर्फ इतना ही पता था, तो इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना था, ठीक है। तो अगर ये इन्होंने बनवाया होता तो डेफिनेटली मैंने, मैंने ज़रूर बताया होगा, बताता कि इनकी ये जो है राजेंद्र वन ने भी इस टेम्पल को बनवाया है, फिर राजा राजा वन ने। तो आप इन ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हैं। आंसर यहाँ पे विजयलया होगा। विजयलया जो कि आपके फाउंडर थे चोला डायनेस्टी के, उन्होंने इसको बनवाया था। कहाँ पे? तंजौर में बनवाया था। तंजौर कहाँ पड़ता है आपको याद आना चाहिए, कावेरी डेल्टा। हमने क्वेश्चन किया था ना, किसने कावेरी डेल्टा पे कब्जा किया था, तो ये हमारे विजयलया जी ही थे। और किसको हरा के कब्जा किया था, तो याद रखना मुतर, ये आपका एक सेकेंड, मुतरैयार, ठीक है, मुतरैयार, इन लोगों को हरा के इन्होंने कावेरी डेल्टा पे कब्जा किया था। और गॉडेस निशुंभासुदिनी के नाम पे इन्होंने विजयलया टेम्पल, इन्होंने टेम्पल बनवाया था, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चन पूछा था, फोटोग्राफी के लिए हम यूज़ करते हैं सोडियम थायोसल्फेट, ठीक है। और इसी को हम साइनाइड पॉइजनिंग के लिए एंटीडोट के तौर पे यूज़ करते हैं। वैसे फोटोग्राफी के लिए हम ये, हम जो है A G B R, silver bromide, silver chloride, इनका भी यूज़ करते हैं ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी के लिए। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, और चोला डायनेस्टी के रिगार्डिंग सब कुछ जल्दी से आंख बंद करो सभी लोग, रिवाइज करते हैं, ठीक है। चोला फाउंडर हमने देख लिया, टेम्पल्स भी देख ली, अब बचा है क्या? बचा हमारा जो टैक्स है, याद करो वेटी फोर्स लेबर के फॉर्म में होता है, कडमई, कडमई होता है आपका लैंड रेवेन्यू के फॉर्म में, और इनके different types of land grant थे, जैसे ब्रह्मदेय एक लैंड ग्रांट था जो टेम्पल को दिया जाता था। एक अच्छा बताओ कौन सा लैंड ग्रांट है जो एक तो वेल्लन वगई था जो नॉन ब्राह्मण्स को दिया जाता था, ब्रह्मदेय ब्राह्मण्स को दिया जाता था, कौन सा आपका स्कूल्स को दिया जाता था, कौन सा लैंड ग्रांट जो है स्कूल्स को दिया जाता था, ये आपको बताना है, जिसका नाम एस से ही चालू होता है। अगला क्वेश्चन है what is the set of ecosystem called, परितंत्र के समुच्चय को क्या कहते हैं? हाइड्रोस्फीयर, बायोम, एटमॉस्फेयर या फिर स्ट्रेटोस्फीयर। थोड़ा सा इसमें आप दिमाग लगाइएगा कि सेट ऑफ इकोसिस्टम की बात कर रहा है, यानी परितंत्र के समुच्चय की बात कर रहा है, यानी कि काफ़ी बड़ा टर्म होगा। अब हम बात करें एटमॉस्फेयर, स्ट्रेटोस्फीयर, ये तो यार एटमॉस्फेयर की एक लेयर है, ये तो हो नहीं सकता है। आंसर यहाँ पे होगा बायोम। बायोम होता क्या है? बायोम एक community of flora and fauna होता है, ठीक है। मच्छर जी जो है परेशान कर रहे हैं काफ़ी। Community of flora and fauna, flora and fauna ये होप सभी जानते होंगे। फ्लोरा मतलब डीलिंग विद प्लांट्स और फौना आपका जो एनिमल्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोल दूं डेजर्ट बायोम, वो एक तरह का बायोम है, वहाँ अलग तरह का वेजिटेशन देखने को मिलेगा, वहाँ अलग तरह के जानवर देखने को मिलेंगे। मैं बोल दूं एवरग्रीन फॉरेस्ट, तो एक अलग तरह का बायोम है। मैं बोल दूं एक्वेटिक इकोसिस्टम, एक्वेटिक यानी पानी वाला, तो एक अलग तरह का बायोम है, वहाँ पे अलग तरह का फ्लोरा और अलग तरह का आपको फौना देखने को मिलेगा, दैट इज बायोम। अब यहाँ से हमें रिकॉल होना चाहिए किसने, हु प्रपोज द टर्म, ठीक है, who proposed the term ecosystem and when, कब किया था, किसने किया था, और इकोलॉजी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, दोनों हमने पढ़े थे, इकोसिस्टम और इकोलॉजी। तो इकोसिस्टम अगर हम बात करें तो ये तानसेन से याद करो, तांसले, टैंसले, ठीक है, 1935 में इन्होंने दिया था। इकोलॉजी जो है ये अर्नस्ट हेकल ने दिया था, ठीक है, अर्नस्ट हेकल ने दिया था इसको, और कब दिया था? 1866 में। 1866 से 1867 रिकॉल होना चाहिए, 1867 में एक ऑर्गेनाइजेशन बना था, याद करिए ब्रह्मो समाज की तरह एक ऑर्गेनाइजेशन बना था, उसका नाम बताइए। 1935 से हमें याद आना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बारे में। उसने क्या किया था, एक उसने ऑल इंडिया फेडरेशन प्रपोज किया था जो कभी एग्जिस्ट नहीं कर पाया ड्यू टू, क्योंकि प्रोविंसेस कभी एग्री नहीं करी।
1935 के एक्ट ने जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 है, जो उसने डायरकी को इंट्रोड्यूस किया था एट प्रोविंशियल लेवल, उसको ख़त्म करके प्रोविंसेस को दे दी ऑटोनॉमी और डायरकी ले आया, डुअल गवर्नमेंट ले आया सेंटर पे। मैंने आपको समझाया था MTS के जो भी हम लोग रिव्यू कर रहे हैं तो उसमें मैंने पूरा समझाया था और पहले भी समझाया था, तो मैं बार बार उस चीज़ को यहाँ पर लिख के अपना हाथ नहीं घिसने वाला हूँ, ठीक है। मैं बस वही चीज़ को बोलूँगा तभी बोल रहा हूँ, लेक्चर वन से प्रोसीड करो, ठीक है। अब सिर्फ हम लोग आंखें बंद करके खट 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 तुरंत सारी चीज़ें रिवाइज करेंगे। तो नाइनटीन थर्टी फाइव ने क्या किया था, वो जो अभी मैंने बताया, डायरकी को हटाया प्रोविंसेस से, सेंटर पे लाया, ऑटोनॉमी दी किसको, प्रोविंसेस को, आरबीआई को स्टैब्लिश किया, फेडरल कोर्ट की जगह आप सुप्रीम एक तरह से सॉरी हाँ फेडरल कोर्ट स्टैब्लिश करी, आरबीआई फेडरल कोर्ट, और साथ ही साथ फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन को इंट्रोड्यूस किया। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसमें सबसे ज़्यादा जो रोल है फोर्टी परसेंट से भी ज़्यादा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का है। ये सारी चीज़ें हमें याद आनी चाहिए, ठीक। और आपको याद आना चाहिए कि 1867 में हमारा बना था प्रार्थना समाज। किसने बनाया था ये प्रार्थना समाज? आत्माराम पांडुरंग ने बनवाया था प्रार्थना समाज को, ठीक। दादोबा पांडुरंग ने क्या बनवाया था ये आपको बताना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, low annual range of temperature and high annual rainfall are characteristics of dash. कम वार्षिक तापमान और उच्च वार्षिक वर्षा एक डैश की विशेषता है। Temperate climate, cold climate, tropical humid climate या फिर मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, क्या आंसर होगा? तो अगर हम बात करें लो एनुअल रेंज है, ध्यान से समझ लो एनुअल रेंज क्या होता है। रेंज का मतलब पता है क्या होता है? मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में डिफरेंस। तो टेम्परेचर जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं आज के दिन सबसे ज़्यादा जो है इसका मैक्सिमम तापमान क्या था 35 डिग्री सेल्सियस, और सबसे कम आज का तापमान रहा था 25 डिग्री सेल्सियस। तो कितना रेंज हो गया? 10 डिग्री सेल्सियस का। तो रेंज समझ गया, ये टेम्परेचर का रेंज और अब और रेनफॉल का रेंज हो सकता है। अभी मैं आपको कुछ एक ऐसी चीज़ बताऊंगा, आप कभी इस क्वेश्चन को गलत करोगे ही नहीं, रेंज वाला जब आ गया तो। तो low annual range of temperature and high annual rainfall, यहाँ रेंज नहीं लिखा हुआ है सर, यहाँ क्या रेंज लिखा हुआ नहीं, हाई एनुअल रेनफॉल। ये कहाँ पे होगा? रेनफॉल ज़्यादा है और लेकिन टेम्परेचर का रेंज बहुत कम है, यानी टेम्परेचर ऐसा नहीं कि गर्मियों में बहुत गर्मी पड़ रही है, ठीक है। एनुअल का पहले समझा ही देते हैं, रुको। रेंज ना दो तरह की होती है, एक डायर्नल और एक एनुअल। जहाँ भी डायर्नल देखने को मिल जाए इसका मतलब है daily, daily range of temperature या फिर डेली रेंज ऑफ रेनफॉल। जैसे आज की मैं बात कर रहा हूँ कि आज सबसे ज़्यादा तापमान कितना था, सबसे कम क्या था। एनुअल का मतलब मैं जब बोलता हूँ ना तो ये मैं बोलता हूँ कि साल में, साल में सबसे ज़्यादा तापमान क्या गया था। मान लो मैं कानपुर की बात कर रहा हूँ, कानपुर में साल में सबसे ज़्यादा तापमान कितना गया था, तो यहाँ पे बात निकल के आती हुई पचास डिग्री सेल्सियस गया था। सबसे कम कितना गया था, तो पता चला कि जनवरी के महीने में कुछ दस डिग्री, पाँच डिग्री सेल्सियस गया था। रेंज कितनी हो गई, पैंतालीस डिग्री सेल्सियस। अब आ जाओ जरा बैंगलोर जैसे शहरों में, बेंगलोर जैसे शहरों में जो कि समुद्र किनारे सिचुएटेड हैं, वहाँ पे क्या होता है, नॉर्मल रहता है टेम्परेचर। अभी तुम चले जाओ जैसे गर्मियाँ हैं तो गर्मियों में जितना टेम्परेचर है सर्दियों में थोड़ा बहुत ही कम होगा, ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता। यानी कि एनुअल या, या फिर डायर्नल रेंज कम होगी। कहाँ पे? कोस्टल स्टेट में, जो हमारे तटीय राज्य हैं वहाँ पे चाहे टेम्परेचर की रेंज की बात कर लो, चाहे रेनफॉल की रेंज की बात कर लो, दोनों ही कम मिलेंगे। तो एक चीज़ हमेशा याद रखना, और ये एक चीज़ हमेशा याद रखना कि जो भी कोस्टल इलाके होते हैं वहाँ पे दोनों कम होता है, और जितने भी इंटीरियर में होंगे, अमृतसर, कानपुर, दिल्ली, ये यहाँ पे गर्मी बहुत गर्म गर्म होती है, सर्दी बहुत सर्द होती है। क्यों? क्योंकि due to the factor of continentality, ये कॉन्टिनेंटैलिटी की वजह से होता है, याद रखियो। यानी जितना अंदर होगा समुद्र से उतना ज़्यादा उसका इन्फ्लुएंस सी का कम रहेगा और उसकी वजह से रेंज उतनी ही ज़्यादा होगी। ठीक, अब यहाँ पे करो, लो एनुअल रेंज है, यानी कि बारिश बहुत ज़्यादा हो रही होगी। क्यों? क्योंकि तुम देख लो जहाँ बारिश, यहाँ पे कोस्टल इलाकों में बहुत बारिश होती है ना, तो हमेशा याद रखना जहाँ बारिश बहुत ज़्यादा होती है ना, जहाँ बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि मैं बात करूँ वेस्टर्न घाट में बहुत ज़्यादा होती है, चेरापूंजी वगैरह में बहुत ज़्यादा होती है, तो यहाँ रेंज बहुत कम होगी। ठीक है, लेकिन अगर तुम राजस्थान वगैरह में आ जाओ, यहाँ पे क्या हाल है, यहाँ पे आपको रेंज बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, आप आसानी से लगा सकते हैं। कोल्ड क्लाइमेट में हाई एनुअल रेनफॉल तो होगी नहीं ठंडे इलाकों में, ठंडे इलाकों में उतनी ज़्यादा रेनफॉल होती नहीं है। ठीक है, टेम्परेट भी आपका ठंडे इलाकों में आता है। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट में भी हाई एनुअल रेनफॉल नहीं होती है। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट में हम लोगों ने पढ़ा है, यहाँ पे समर ड्राई होती है, यहाँ पे समर ड्राई होता है। जरा कोएपन बताइए इसका क्या होता है मेडिटेरेनियन का आंसर क्या होगा? ट्रॉपिकल ह्यूमिड क्लाइमेट। इसी में रेंज कम होगी। आप, आप इक्वेटोरियल रीजन में जाइए, दबा के जहाँ पे रेनफॉल होती है, जैसे मैं ब्राज़ील के रेन फॉरेस्ट की बात कर लूँ जिनको लंग्स ऑफ द वर्ल्ड्स बोलते हैं, तो वहाँ पे रेनफॉल बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पे क्या रेंज ज़्यादा होगी? क्या रेंज उतनी ज़्यादा नहीं होगी, रेंज कम होगी, लेकिन रेनफॉल बहुत ज़्यादा होगी। ठीक है, तो आंसर यहाँ पे होगा समर ड्राई के लिए हम यूज़ करते हैं मेडिटेरेनियन के लिए C S, capital C small S. Capital C का मतलब है टेम्परेट, वार्म टेम्परेट, ना सिर्फ टेम्परेट, वार्म टेम्परेट क्लाइमेट, और स्मॉल एस का मतलब है समर ड्राई। इंडिया में समर ड्राई कहाँ पे देखने को मिलती है आप बताएंगे कमेंट में जल्दी से। Where does the headquarters of the Indian Council of Agricultural Research Institute is located? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ICAR। तो आप में से काफ़ी लोग ICAR की प्रिपरेशन भी हो सकता है कर रहा हूँ। ICAR का हेडक्वार्टर पूसा रोड न्यू दिल्ली में है, ऑप्शन नंबर सेकंड, ठीक है, न्यू दिल्ली में है। हम लोगों ने क्या क्या किसके किसके हेडक्वार्टर पढ़े हैं आप याद करिए। तो हम लोगों ने national institute of national institute of oceanography पढ़ा था, हमने इसका हेडक्वार्टर पढ़ा था। साथ ही साथ हम लोगों ने national institute of ocean technology का पढ़ा था। हमने पढ़ा था हमने पढ़ा था arid research of central arid research institute पढ़ा था, ठीक है।
और न्यू दिल्ली में और किस किस के हेडक्वार्टर हैं यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, जब तक आप ये बताइए। न्यू दिल्ली में अगर मैं बात करूँ, ठीक है, न्यू दिल्ली में मैं अगर बात करूँ तो यहाँ पे आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा सेल का, ठीक है, यानी स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का। यहाँ पे आपको ओएनजीसी का देखने को मिल जाएगा। यहीं पे आपको फिक्की का हेडक्वार्टर भी देखने को मिलेगा। और फिक्की इस समय थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसके अभी नए प्रेसिडेंट बने हैं, नए प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं, और वो कौन है ज़रा बताइए, ठीक है। और हम लोगों ने एग्जिम का भी पढ़ा था। एग्जिम क्या होता है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक, एग्जिम होता है, ठीक है। तो पहले इसका देख लेते हैं। Oceanography Goa, ocean technology T से हम लोगों ने याद किया था तमिलनाडु। एरिड रिसर्च इंस्टीट्यूट आपका कहाँ पे था? जोधपुर में था। यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछा था कहाँ पे हमारा आपको देखने को मिलेगा, जिस तरह हमारा समर ड्राई, इंडिया में समर ड्राई होता है, यहाँ पे ये जो आपका कोरोमंडल कोस्ट है, कहाँ पे? कोरोमंडल कोस्ट में देखने को मिलेगा। यहाँ का Koppen classification capital A small S होता है। कैपिटल ए इसलिए होता है बिकॉज ये रीजन हमारा ट्रॉपिक्स में आता है, बिकॉज ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, उसके नीचे ये हमारा रीजन फॉल हो रहा है। अभी हम बात करें तो फिक्की, पहली बात तो फिक्की के रिगार्डिंग याद होना चाहिए, federation of Indian chamber of commerce, जिसका फुल फॉर्म है, 1927 में, 1927 में स्टैब्लिश किया था। किसने स्टैब्लिश किया था? जी डी बिरला जी ने, जी डी बिरला और पुरुषोत्तम ठाकुर दास जी ने, ठीक है, पुरुषोत्तम ठाकुर दास। और अभी इसके प्रेसिडेंट बने हैं शुभ्रकांत पांडा, ठीक है, शुभ्रकांत पांडा जी इसके बने हैं अभी प्रेसिडेंट। एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक का जो हेडक्वार्टर है दैट इज इन मुंबई। आगे बढ़ते हैं। The motion of the body moving along a circular path is an example of, एक वृत्ताकार पथ के साथ गतिमान शरीर की गति डैश का एक उदाहरण है। Decelerated motion, uniform motion, accelerated motion या फिर नॉन यूनिफॉर्म मोशन। बताइए जल्दी से। ऑफिस टीम सर आप क्लास क्यों नहीं ले कि कुछ इन्फॉर्मेशन बताइए। आज आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, ठीक है। हाँ, और बाकी आपकी क्लासेस तो पड़ी हुई है ना शुभ्रकांत पांडा। बाकी आज आप लोगों की करंट अफेयर की पीडीएफ वगैरह टेलीग्राम पे अपलोड होगी। चलिए, तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो motion of body moving along a circular path, that is an example of accelerated motion, because यहाँ पे एक्सेलरेशन हो रहा है। अब यूनिफॉर्म आप बोल रहे हो, क्या चीज़ यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो circular path is an example of accelerated motion, option number third यहाँ पे सही आंसर होगा, यूनिफॉर्म, ठीक है। हाँ, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में अगर आप याद करो तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में क्या होता था, ये तो ये से ये सिर्फ सर्कुलर पाथ की बात कर रहा है, यहाँ पे यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म उसने कुछ नहीं दिया है। यहाँ पे एक्सेलरेशन की वैल्यू जो, जो हमने यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन पढ़ा था कितना होता था, वी स्क्वायर बाई आर, और यहाँ पे जो फोर्स लगता था that was termed as centripetal force.
और उस सेंट्रीपीटल फोर्स की वैल्यू कितनी होती है? M V square by R. ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following line separates Pakistan and Afghanistan? निम्नलिखित में से कौन सी रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करती है? Radcliffe line, McMahon line, Durand line या फिर जिन्ना लाइन? तो आंसर क्या होगा इसका? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करती है रेडक्लिफ। अलग किसको करती है? ये हमारा इंडिया पाकिस्तान को, साथ ही साथ इंडिया और बांग्लादेश को, क्योंकि जब हम आज़ाद हुए थे तो बांग्लादेश ईस्ट पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। तो ऑब्वियस ये बात है कि जो इंडिया पाकिस्तान को जो सेपरेट करती है वही इंडिया बांग्लादेश को भी करती होगी, बिकॉज बांग्लादेश तब बांग्लादेश नहीं था, बांग्लादेश तो 1971 में, 1971 में बांग्लादेश बना। और बांग्लादेश ने अभी जॉन एम कैनेडी को, ठीक है, जॉन एम कैनेडी जो कि अब नहीं रहे हैं, जिन्होंने बांग्लादेश लिबरेशन वॉर में काफ़ी हेल्प करी थी, इनको अभी यहाँ का सर्वोच्च पुरस्कार बांग्लादेश वालों ने दिया है इनके लड़के को, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए। तो तब तो रेड क्लिफ लाइन जो ड्रॉ करी गई थी इंडिया पाकिस्तान के बीच में, तो बांग्लादेश भी पाकिस्तान होता था। और मैकमोहन लाइन की बात करें, आपको पता है इंडिया और चाइना के बीच में है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि इंडिया और चाइना के बीच में जो अरुणाचल प्रदेश, जो हमारा ईस्टर्न रीजन है ऑफ इंडिया चाइना बाउंड्री, उसको क्या बोलते हैं? आंसर इसका डूरंड लाइन होगा। चाहे पाकिस्तान अफगानिस्तान पूछ ले या फिर इंडिया और अफगानिस्तान पूछ ले, बात एक ही है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान भी अखंड भारत का हिस्सा है, क्योंकि जो हमारा पीओके वाला हिस्सा है वो हमारा अफगानिस्तान को टच करता है। तो ये आपको बचपन में एमबीए वाली आई होप ट्रिक पता होगी, ठीक है। और बाकी जो लोग सीडीएस की क्लास लगती है परमार ऑफिसर्स पे मॉर्निंग टेन ए एम पे, वो अगर अटेंड कर रहे होंगे तो वहाँ पे मैंने सब कुछ समझाया अभी एक दो दिन, दो तीन दिन पहले ही। तो ये हमारे सेवन कंट्रीज़ के साथ हम इंटरनेशनल बाउंड्री बनाते हैं, सात देशों के साथ। कौन कौन से? बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान, जिसमें कि सबसे लॉन्गेस्ट हम बनाते हैं बांग्लादेश के साथ। कितनी बनाते हैं? 4096 किलोमीटर्स की बनाते हैं। सबसे कम बनाते हैं 116 किलोमीटर अफगानिस्तान के साथ। और एक्चुअली में जो हमारा पीओके वाला हिस्सा है वो बनाता है अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री, लैंड बाउंड्री की अगर हम बात करें, ठीक है। और अच्छा, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ, कौन से हमारे स्टेट हैं, कितने स्टेट्स हैं, कितने स्टेट हैं आपके जो तीन देशों के साथ बाउंड्री बनाते हैं? कितने देश हैं, सॉरी कितने राज्य हैं, या फिर मैं बोलता हूँ कितने स्टेट्स या फिर यूटीज़ हैं जो तीन कंट्रीज़ के साथ बाउंड्री बनाते हैं? मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, तीन, चार, पाँच, छः। बताइए कितने हमारे कंट्री में स्टेट्स और यूटीज़ हैं जो तीन कंट्रीज़ के साथ बाउंड्री बनाते हैं, ठीक है। तो ये आप समझ गए, बांग्लादेश, चाइना, नेपाल, म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान, ये सेवन कंट्रीज़ हैं जिन जिससे हम इंटरनेशनल बाउंड्री बनाते हैं, ठीक। अब यहाँ पे मैं कुछ लाइंस लिख रहा हूँ, आपको पता होना चाहिए, जिस तरह से कनाडा और यूएसए के बीच में कौन सी लाइन है, कनाडा और यूएसए के बीच में कौन सी लाइन है, पोलैंड और जर्मनी के बीच में, पोलैंड और जर्मनी के बीच में कौन सी लाइन है? और जर्मनी और फ्रांस के बीच में बता दीजिए, जर्मनी और फ्रांस के बीच में बता दीजिए। और इज़राइल और लेबनान के बीच में, इज़राइल एंड लेबनान। चलिए तो पहले तो इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, किसका, इसका। कितने स्टेट्स और यूटीज़ हैं जो तीन कंट्रीज़ के साथ बाउंड्री बनाते हैं? सबसे पहला राज्य वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल, किस किस के साथ बनाता है? बांग्लादेश के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है, नेपाल के साथ बनाता है, भूटान के साथ बनाता है। इसके बाद हमारा है सिक्किम। सिक्किम किसके साथ बनाता है? सिक्किम छोटा सा आपका राज्य, सबसे छोटा राज्य है पूरे देश का, area term sorry population terms में। वैसे एरिया के टर्म्स में सबसे छोटा राज्य हमारा कौन सा है? गोवा है। तो ये सिक्किम है इस तरह से, यहाँ ऊपर चाइना, यहाँ पे भूटान, यहाँ पे नेपाल। सिक्किम में दो पासेज हैं, दो दर्रे हैं, उनका नाम बताइए, ठीक। और सिक्किम से याद आना चाहिए कंचनजंगा नेशनल पार्क। कंचनजंगा वहाँ पे हाईएस्ट पीक है पूरे इंडिया की, जहाँ पे एक फेस्टिवल है चू फाट करके, वहाँ पे एक फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है। जो कंचनजंगा माउंटेन है वो भगवान के रूप में सेलिब्रेट किए जाते हैं वहाँ पे। और हमारा तीसरा स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल अगर आप देखें तो ये आपकी बन, बनाता है बाउंड्री चाइना के साथ, भूटान के साथ और म्यांमार के साथ। ये आपकी बाउंड्री बनाता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। चाइना के साथ, भूटान के साथ और म्यांमार के साथ अरुणाचल बनाता है बाउंड्री। और ये तीन स्टेट हो गए, प्लस हमारी एक यूटी है और वो यूटी है हमारी लद्दाख। लद्दाख किसके साथ बनाता है? लद्दाख बनाता है आपका पाकिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ और चाइना के साथ। तो आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर बी फोर, चार हमारे स्टेट और यूटीज़ हैं। कनाडा और यूएसए के बीच में जो हमारी लाइन है that is called as forty ninth parallel. क्या बोलते हैं? फोर्टी नाइन्थ। एक्चुअली जो कुछ और नहीं है, जो उनचासवां डिग्री लैटिट्यूड है, फोर्टी नाइन डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, वो पास होता है इन दोनों के बीच से, उसी नाम पे पड़ गया। जहाँ पे भी आप कोई भी पैरेलल सुनो कि ये पैरेलल, जैसे कि साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में, चलो अभी करवा देता हूँ मैं आपको। साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में कौन सा है? ये सेपरेट होता है इन दोनों आपके थर्टी एट्थ पैरेलल से। तो ये थर्टी एट्थ पैरेलल क्या है? ये एक आपका लैटिट्यूड है। पोलैंड और जर्मनी की बात करें तो ये आपकी हिंडनबर्ग लाइन है, ठीक है। हिंडनबर्ग से पता नहीं क्यों अडानी जी जो हैं गुस्सा आ जाते हैं सुन के। जर्मनी और फ्रांस की अगर बात करें तो मैगिनॉट लाइन है, ठीक है, मैगिनॉट लाइन है। और इसराइल और लेबनान के बीच में है, बोलते हैं ब्लू लाइन, ठीक है, ब्लू लाइन इनको सेपरेट करती है। आगे बढ़ते हैं। Yamini Krishnamurthy is famous for which dance form? Yamini Krishnamurthy किस नृत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है, ये क्वेश्चन पूछा गया। यक्षगान, भरतनाट्यम, ओडिसी या फिर मणिपुरी।
नाम देखिए क्या है आपका, यामिनी कृष्णमूर्ति, यानी कि साउथ इंडिया का नाम है, ठीक है। ईस्ट इंडिया का तो नाम हमें लग नहीं रहा है, तो ये आप हटा सकते हैं। मणिपुरी ईस्टर्न इंडिया का भी नाम, नॉर्थ ईस्टर्न का भी नाम लग, नहीं लग रहा है। यक्षगान कहाँ का है आपका, जल्दी से बताइए। भरतनाट्यम कहाँ का है? तो आंसर इसका भरतनाट्यम होगा, ठीक है। यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम से बिलोंग करती हैं। और एक एक्चुअली भरतनाट्यम और जो आपका कुचिपुड़ी है आंध्रा का, ठीक है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का, उससे भी बिलोंग करती हैं। यक्षगान आपको पता है कर्नाटका, और यक्षगान से आपको क्या याद आना चाहिए, एक हार्य, ठीक है, एक हार्य। बाकी भरतनाट्यम और कुचिपुड़ी सबके आपको एक्सपोनेंट्स पता है। जैसे भरतनाट्यम में रिकॉल करिए हमने क्या पढ़ा था, रुक्मणी देवी अरुंडले जो MTS exam में पूछा गया, मृणालिनी साराभाई हमने देखा, लीला सैमसन देखा, ठीक है। कुचिपुड़ी में हमने देखा था कि रेड्डी नाम के आगे लग, पीछे लग जाए, यानी कि रेड्डी सीधे सर नेम है, कुची सीधे कुचिपुड़ी मारो, ठीक है। जैसे कि राधा रेड्डी, रा, राजा रेड्डी, ये सब किससे बिलोंग करते हैं, कुचिपुड़ी से, ठीक। मणिपुरी से हमने क्या देखा था, एक तो झावेरी सिस्टर और बिंबावती देवी, झावेरी सिस्टर, बिंबावती देवी, मणिपुरी। मणिपुरी विष्णु जी को ये डांस जो है डेडिकेटेड है मणिपुरी, क्लियर है। और जागोई, जागोई जो है उस वो एक तरह से मणिपुरी डांस को ही बोलते हैं जागोई, ठीक है। इतनी चीज़ आपको रिकॉल होनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ और नोट करिए extra, and that is Sonal Mansingh. मैंने आपको बताया कि नहीं बताया सोनल मानसिंह? तो सोनल मानसिंह से आपको याद आना ये याद आना चाहिए कि ये जो है आपकी भरतनाट्यम से, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ये कंफ्यूज कर सकता है कि भाई Sonal Mansingh south Indian name तो लग नहीं रहा, लेकिन भरतनाट्यम प्लस ओडिसी दोनों से ये बिलोंग करती हैं। ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में आया था, सोनल मानसिंह भरतनाट्यम और ओडिसी दोनों से। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following are food preservatives, निम्नलिखित में से कौन से खाद्य परिरक्षक हैं? Formic acid, vinegar, methyl alcohol. मतलब आप ऑप्शंस आपके सामने चारों, बताइए इनमें से कौन सा सही आंसर होगा। और सभी लोग यार सेशन को लाइक वाइक करते रहेंगे, बिल्कुल सही ये है। नेहा चौधरी ओडिसी से, राघव राव, हम्म हम्म ठीक है, सभी लोग अगर सेशन को लाइक वाइक करते रहा करो। तो प्रिजर्वेटिव्स, प्रिजर्वेटिव्स के तौर पे यार हम मिथाइल अल्कोहल तो बहुत ही कैसा होता है, पॉइजनस होता है, इसको प्रिजर्वेटिव के तौर पे कैसे यूज़ कर सकते हैं, हटा दो दोनों को। जिप्सम, जिप्सम को तो मैंने आपको बताया था कि अगर सॉइल आपकी एल्कलाइन हो जाती है, क्षारीय हो जाती है बहुत ज़्यादा, उसका पीएच सेवन से बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो हम जिप्सम का यूज़ करते हैं। तो और अगर कुछ ऐसा होता तो मैंने आपको बताया ना होता। बताइए जिप्सम के बारे में क्या क्या हम लोगों ने पढ़ा है। जिप्सम के बारे में पढ़ा है कि इसमें दो आपके वाटर के मॉलिक्यूल्स होते हैं, C S O four dot two H two. इसको अगर हम तीन सौ तिहत्तर केल्विन में हीट कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा जरा बताइए। तो यहाँ पे आंसर अपने आप ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा through the option elimination technique. Salt, sodium nitrite, ठीक है, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं सॉल्ट पीटर नाम से, ठीक है। जब हमारा सोडियम नाइट्राइट होता है उसको हम सॉल्ट पीटर भी बोलते हैं।
विनेगर में कितना परसेंट एसिटिक एसिड होता है ज़रा बताइए। तो 373 केल्विन में अगर हम हीट कर देंगे तो हमें प्लास्टर ऑफ पेरिस मिल जाएगा, which is nothing but C S O four dot half H two O. This is plaster of Paris. ठीक है, सारे वाटर मॉलिक्यूल्स आपको रिकॉल होने चाहिए, जल्दी जल्दी रिकॉल करो। ब्लू में ब्लू, ब्लू विट्रियोल 5, वाइट विट्रियोल ग्रीन विट्रियोल दोनों में 7। ठीक, आपका जो बोरैक्स होता है उसमें कितने वाटर के मॉलिक्यूल 10 होते हैं, N A two B, B four O seven dot ten H two O. Washing soda में कितने होते हैं? 10 होते हैं। ठीक, चलो वो क्या होता है washing soda? N A two C O three dot ten H two O, sodium carbonate. ठीक है, और परसेंट कितना होता है? तकरीबन फाइव टू एट परसेंट आपका जो एसिटिक, एसिटिक एसिड होता है विनेगर में। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, from which year did Sangeet Natak Akademi New Delhi institute the Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar. Sangeet Natak Akademi New Delhi ने किस वर्ष से उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार की स्थापना करी? 2005, 2004, 2006 फिर 2001। संगीत नाटक अकेडमी उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार 2006 से। बिस्मिल्लाह खां हमारे किससे संबंधित थे? सहनाई से। आपको पता होना चाहिए, आपका ईरान में इनके नाम पे ऑडिटोरियम का नाम भी रखा गया, सहनाई से संबंधित हैं। और यूएसए में इन्होंने एक ऑडिटोरियम में परफॉर्म करने वाले पहले इंडियन बने थे। ये जो अवार्ड है दिया जाता है इसी आपका कल्चर में, आपका थिएटर में ये आपका दिया जाता है। हमने एक और पढ़ा था कल्चर और थिएटर, इन सब में एक दिया जाता है कालिदास सम्मान अवार्ड। ठीक है, कालिदास सम्मान अवार्ड ये कौन से राज्य की सरकार देती है और इसको कब कॉन्स्टिट्यूट किया गया था कालिदास सम्मान अवार्ड? और मैंने आपको एक कलिंग अवार्ड ही बताया होगा, कलिंग किस क्षेत्र में दिया जाता है और कौन देता है इसको, बताइए जल्दी सर, पहला किसको मिला था? तो कालिदास सम्मान अवार्ड की बात करें तो ये 1980 में, 1980 में सबसे पहले दिया गया था। मध्य प्रदेश की सरकार देती है, कल्चर हो गया आपका, थिएटर्स हो गया, इसमें दिया जाता है। कलिंग की अगर बात करें तो ये साइंस की फील्ड में दिया जाता है, यूनेस्को इसको देता है, यूनेस्को देता है। सबसे पहले 1952 में दिया था। 1952 से मुझे याद आया, मैंने एक सवाल पूछा था पीछे, पहला कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कब हुआ था, मैंने बताया नहीं, 1951 में हुआ था। 1952 में कलिंग अवार्ड जो है सबसे पहले दिया गया। सबसे पहला मिला था किसको? डी ब्रॉगली को मिला था, डी ब्रॉगली। और कलिंग से याद आना चाहिए कलिंग स्टेडियम के बारे में, जहाँ पे हॉकी का आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड कप खेला गया था अभी रिसेंट में, जो किसने जीता था? जर्मनी ने। जर्मनी अभी पीछे भी आया था जब हमने देखा था जर्मनी और फ्रांस के बीच में मैगिनॉट लाइन है। जर्मनी से याद आना चाहिए, जर्मनी पहला हमारा देश था जिसने हाइड्रोजन पावर ट्रेन चलाई थी। दूसरा देश कौन बना है? जर्मनी पहला देश था जिसने कि हाइड्रोजन पावर ट्रेन चलाई थी, दूसरा देश अभी हाल ही में कौन बना है ये आपको बताना है, ठीक। और बेल्जियम को हरा के जर्मनी ने जीता था। और कलिंग, बाकी चले ठीक है। और चलो ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। In which of the following years was the citizenship act passed by the Indian parliament? निम्नलिखित में से किस वर्ष भारतीय संसद द्वारा नागरिकता अधिनियम पारित किया गया था? 1950, 48, 1955 या फिर 1945? सिटीजनशिप एक्ट पास हुआ था 1955 में। आपने सी ए ए के बारे में ज़रूर सुना होगा, सी ए एन आर सी वगैरह। तो वो एक्चुअली में सिटीजनशिप अमेंडमेंट जो एक्ट था 2019 का, वो it seeks to amend the 1955 का एक्ट। ये इसने इसी को अमेंड करने की बात कही थी, जिसके तहत छः communities, Hindu, Jain, Buddhist, Parsis, Christians, Jews, इन कम्युनिटीज से जो भी आएंगे, जो भी आएंगे तीन देशों से, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, उनको उनके लिए सिटीजनशिप जो है आसान कर दी जाएगी। उसमें बस मुस्लिम कम्युनिटी नहीं थी, ये था। और इसमें है क्या, इसमें कि आपको अगर 11 साल तक भारत में रहते हो कॉन्टिन्यूसली तो आप इंडिया की सिटीजनशिप ले सकते हो by the process of natural naturalisation. ठीक है, एक तो होता है कि बाई बर्थ कि आपका जन्म भारत में हुआ तो आप भारत के सिटीजन हो गए, लेकिन एक होता है नेचुरलाइजेशन से आप ले सकते हो, तो 11 साल आपको रहना पड़ेगा कॉन्टिन्यूसली 1955 के एक्ट के अकॉर्डिंग। ये याद रखना, एक बार ये सवाल पूछा गया था कि 1955 का जो सिटीजनशिप एक्ट है इसने किस ईयर को या फिर किस डेट को बेसलाइन बना रखा है कि भाई इस ईयर के बाद जो भी इंडिया में थे उनको इंडिया के सिटीजन डील, डील किया जाएगा। तो 26 जनवरी 1950, जिस दिन हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को एनफोर्स किया था, लागू किया था, that is the base line according to the citizenship act 1955। ठीक है, और इसने ये नेचुरलाइजेशन के इस नॉर्म को आसान करके 11 साल से घटा के 5 साल कर दिया इन छः कम्युनिटी के लोगों को जो इस इन तीन देशों से आएंगे। ठीक, अब जल्दी से मुझे बताइए कि जो सिटीजनशिप है वो किस पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में है सिटीजनशिप, ठीक है, किस पार्ट में है, और हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जो सिंगल सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है जिसको हम बोलते हैं एकल नागरिकता, ये हमने कहाँ से ली है। एकल नागरिकता का मतलब क्या है कि हमारे कंट्री में कोई भी, कोई भी सिर्फ इंडिया का ही सिटीज़न हो सकता है। ऐसा नहीं कि इंडिया का सिटीज़न है, यूपी का भी सिटीज़न है, बिहार का भी, ऐसा नहीं है। यूएसए जैसी कंट्रीज़ में स्टेट की भी सिटीज़नशिप होती है, डुअल सिटीज़नशिप वहाँ पे चलती है, लेकिन हमारे यहाँ सिंगल सिटीज़नशिप, और ये हमने लिया है यूके के कॉन्स्टिट्यूशन से। पार्ट नंबर कौन सा है? पार्ट नंबर हमारा है सेकंड। पार्ट वन में यूनियन और टेरिटरी के बारे में दिया है, पार्ट नंबर टू में सिटीजनशिप के बारे में दिया है, पार्ट नंबर थ्री में मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट के बारे में दिया, पार्ट नंबर फोर में डीपीएसपी के बारे में दिया, पार्ट नंबर फोर ए में हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज यानी मौलिक कर्तव्य दिए हुए हैं, पार्ट नंबर फाइव में यूनियन हमारा संघ के बारे में दिया हुआ है। खैर, सिंगल सिटीजनशिप कहाँ से लिया? यूके से। यूके से हमने और क्या क्या लिया है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ली है, संसदीय प्रणाली ली है। हमने जो रिट्स हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वो ली हैं, पांच तरह की हमने रिट्स ली हैं जिनको हम प्रेरोगेटिव रिट्स भी बोलते हैं। यूके से हमने और क्या लिया है? सिंगल सिटीजनशिप, पार्लियामेंट्री और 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 कुछ रिकॉल हो रहा है आपको यूके से जो हमने लिया हो, जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं तब तक। Who wrote the book titled Gift to Monotheism? Gift to Monotheism नामक पुस्तक किसने लिखी है? स्वामी विवेकानंद, केशव चंद्र सेन, राजा राम मोहन रॉय या फिर Swami Dayanand Saraswati? Again a very easy question because हम कई बार इस चीज़ को कर चुके हैं। बाई कैमरल लेजिस्लेचर, बिल्कुल वही पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, वही आपका हो गया बाई कैमरल लेजिस्लेचर, ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म। प्रेसिडेंट नहीं जी, गिफ्ट टू मोनोथिज्म, जो प्रेसिडेंट का जो हमने रिमूवल वगैरह है वो लिया है यूएसए कॉन्स्टिट्यूशन से, ना कि यहाँ से, ठीक है। तो गिफ्ट टू मोनोथिज्म सबको पता है, राजा राम मोहन रॉय, हम लोगों ने ना जाना कितनी बार किया। गिफ्ट टू मोनोथिज्म के अलावा आपको क्या याद आना चाहिए? आपको याद आना चाहिए मिरातुल अखबार, मिरातुल अखबार याद आना चाहिए आपको। गिफ्ट टू मोनोथिज्म के अलावा आपको याद आना चाहिए कौन सी एक और मैंने आपको बताई थी, याद करिए, मिरातुल अखबार, गिफ्ट टू मोनोथिज्म और आ, इन्होंने एक याद रखना वेदास को जो है इंग्लिश में कन्वर्ट किया था, ये भी याद रखना, ठीक है। वेदों को इन्होंने इंग्लिश में भी कन्वर्ट किया था और वो सारी चीज़ें तो आपको पता होंगी कि इन्होंने आत्मीय सभा का गठन किया था, ठीक है। आत्मीय सभा का इन्होंने गठन किया था 1815 में, 1815 में। उसके बाद इसी आत्मीय सभा को एक तरह से रीऑर्गेनाइज किया था 1828 में ब्रह्मो सभा। पहले ब्रह्मो सभा बनाया था, लेकिन फिर इसी को नाम बदल के ब्रह्मो समाज हो गया। आपको तत्वबोधिनी सभा के बारे में भी पता होना चाहिए बिकॉज अभी जो रिसेंट में आई थिंक आज ही जो एमटीएस का एग्जाम हुआ उसमें पहली शिफ्ट में ही पूछा गया था कि आपका तत्वबोधिनी सभा कब बना, बताइए जल्दी से, ठीक है। और मिरातुल अखबार, गिफ्ट टू मोनोथिज्म और आपकी एक थी संबद कामुदी, ठीक है, संवद कामुदी, क्लियर। राजा का टाइटल इनको किसने दिया था? ये दिया था इन अकबर द्वितीय ने, अकबर सेकंड ने इनको दिया था। प्लस ये पता होना चाहिए तत्वबोधिनी सभा आपका 1839 में अठारह सौ उनतालीस में बना, किसने? देवेंद्र नाथ टैगोर जी ने बनाया। फिर फर्दर इसको मर्ज किया, फिर इन्होंने आदि ब्रह्म समाज, जो पूरी खिचड़ी हम पढ़ चुके हैं पहले, बस इतना याद होना चाहिए 1839 में ये बनी थी, ठीक है। और इन्होंने तत्वबोधिनी पत्रिका भी निकाली थी देवेंद्रनाथ टैगोर जी ने, याद रखना, ठीक है। फिर इसमें हमारे केशव चंद्र केशव चंद्र सेन जी की एंट्री होती है, बाकी सारी चीज़ें। स्वामी दयानंद सरस्वती आंख बंद करेंगे, सारी चीज़ें रिकॉल करेंगे। स्वामी दयानंद सरस्वती बचपन का नाम मूल शंकर था, 1875 में आर्य समाज की गठन किया, गो बैक टू वेदास बोला इन्होंने, इंडिया फॉर इंडियंस बोला, भारत भारतीयों के लिए बोला। 1875 में हो गया आर्य समाज की स्थापना करी। सत्यार्थ प्रकाश इन्होंने किताब लिखी थी, संस्कृत कॉलेज में जहाँ पढ़ाते थे वहीं से इनको स्वामी का टाइटल मिला, ठीक है। स्वामी विवेकानंद जल्दी से रिकॉल करते हैं। 1 मई अठारह सौ संतानवे को बेलूर मठ हेडक्वार्टर रखा था, किसका?
रामकृष्ण मिशन का, जहाँ पर इसकी स्थापना करी थी अपने गुरु जी के नाम पे, रामकृष्ण परमहंस इनका नाम था। 1893 में शिकागो में स्पीच दी थी। स्वामी विवेकानंद जी के नाम पे रॉक मेमोरियल बना हुआ है आपका तमिलनाडु में। इनका जो जन्म दिवस होता है 12 जनवरी को हम नेशनल यूथ डे मनाते हैं, राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हम 12 अगस्त को मनाते हैं। केशव चंद्र सेन, ये जो दूसरा ऑप्शन में दिए मैंने बता दिया, इनको लेके आए थे देवेंद्रनाथ टैगोर ब्रह्मो समाज में, लेकिन उन्हीं की वजह से फूट पड़ गई और ये फिर आदि ब्रह्मो समाज लेके चले गए हमारे देवेंद्रनाथ टैगोर जी और ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया लेके चले गए केशव चंद्र सेन। आगे बढ़ते हैं। When did the Indian Independence Act received the British royal assent? भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम को ब्रिटिश शाही स्वीकृति कब मिली? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर मई उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो कि कुछ और नहीं माउंट बैटन एक्ट था, जिसको हम इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के नाम से भी जानते हैं। इसी ने ही इंडिया का पार्टीशन का प्लान दिया था, जिसको कि 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, एग्जैक्ट डेट बता रहा हूँ आपको, 18 जुलाई 1947 को ब्रिटिश एक्सेंट मिला था, एसेंट मिला था कि ठीक है सहमति कि हाँ भाई अब जो इंडिया है ये दो डोमिनियन में बटेगा, इंडियन डोमिनियन और पाकिस्तान डोमिनियन, ठीक है, पाकिस्तान फर्दर वेस्ट और ईस्ट में। अगले पे आते हैं question number 21, in rain forest which kind of cultivation is practised? वर्षा वनों में किस प्रकार की खेती की जाती है? Slash and burn, vertical farming, dry farming या फिर टेरेस फार्मिंग? जल्दी से आंसर बताइए इसका, हम लोग ये कर चुके हैं। मंजीत कुश, रोहित धान और सॉरी रोहित खान। चलिए, तो अगर हम बात करें कौन सा टाइप ऑफ कल्टीवेशन प्रैक्टिस किया जाता है रेन फॉरेस्ट में, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए। रेन फॉरेस्ट में स्लैश एंड बर्न पढ़ चुके हो कि नहीं पढ़ चुके हो? जिसको हम किस नाम से जानते हैं? शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से जानते हैं। इसको हम डिफरेंट नेम से जानते हैं across the world and India. Across the world जरा मुझे बताइए, मेक्सिको या फिर मैं बोल दूं सेंट्रल अमेरिका में किस नाम से जाना जाता है, ब्राज़ील में किस नाम से जाना जाता है, इंडोनेशिया में किस नाम से जाना जाता है, ये बता दीजिए। फिर अगर मैं इंडिया के डिफरेंट पार्ट्स की बात करूं तो बताइए आपकी बत्रा नाम से कहाँ पे जाना जाता है, पोडू नाम से कहाँ जाना जाता है, कुमारी नाम से कहाँ पे जाना जाता है, ठीक है, कुमारी, झूम नाम से कहाँ पे जाना जाता है, और दहिया या फिर बेवर के नाम से कहाँ पे जाना जाता है। तो पहले तो आंसर देख लेते हैं। मेक्सिको या फिर सेंट्रल अमेरिका में इसको बोलते हैं मिल्पा। क्या बोलते हैं? मिल्पा। ब्राज़ील में हो रहा है रोका, और इंडोनेशिया में ल, ल, लोग लड़ रहे हैं, ठीक है, लड़ांग। बत्रा बोलते हैं राजस्थान में, और राजस्थान में आज है ना, आज अपने न्यूज़ आई थिंक सुनी होगी कि राजस्थान का जो नागौर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे लिथियम के बहुत भयंकर वाले रिजर्व्स पाए गए हैं। मतलब ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जितना अगर अनुमानित है उससे 80% हमारे इंडिया की नीड पूरी हो सकती है लिथियम की। लिथियम जिसको हम वाइट गोल्ड के नाम से जानते हैं, लिथियम का आप एटॉमिक नंबर जल्दी से बताएंगे कमेंट में। लिथियम अभी हाल ही में कहाँ मिला था? रियासी डिस्ट्रिक्ट में मिला था, जो कि पड़ता है जम्मू और कश्मीर में। अभी आपको ने सुना होगा कि जम्मू कश्मीर में अभी हमला हुआ था, हमारे 5 से 6 जवान शहीद हो गए। वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट थी आपकी, नाम याद नहीं आ रहा, वो रियासी के बगल में। और रियासी में कहाँ पे, वो आपका जो चेनाब ब्रिज है, चेनाब ब्रिज, उसमें के आ जो है पास में मिला है, जो रियासी डिस्ट्रिक्ट में है वहीं पे, ठीक है। अच्छा मुझे जल्दी से बताइए, चेनाब में मैंने आपको तीन ब्रिज बता, तीन हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट बताए थे, उनका नाम बताइए चेनाब रिवर पे। पोडू की अगर बात करें, आंध्रा और उड़ीसा में इसको पोडू नाम से जानते हैं, आंध्रा और उड़ीसा में पोडू नाम से जानते हैं। कुमारी के नाम से जानते हैं इसको वेस्टर्न घाट में, यानी कि पश्चिमी घाट में इसको कुमारी के नाम से जानते हैं। झूम बात करें तो जो हमारा नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, वहाँ पे इसको झूम कल्टीवेशन के नाम से जानते हैं। दहिया बेवर के नाम से जानते हैं मध्य प्रदेश में। चेनाब में है आपके बगलीहार, दुलहस्ती और सलाल। तो सलाल डैम है वहीं पे, रियासी डिस्ट्रिक्ट में ही है, वहीं पे मिला है। शिफ्टिंग कल्टीवेशन मैंने आपको बताया था हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ख़राब होता है। स्लैश एंड बर्न में होता है क्या शिफ्टिंग कल्टीवेशन में कि एक पार्ट ऑफ लैंड होगा, उसको जो घुमन जो नोमैड्स होते हैं उसको कट कट करेंगे, उसको बर्न कर देंगे, वहाँ पे अपना खाने पीने योग्य चीज़ें उगाएंगे। जब वहाँ पे सॉइल प्रोडक्टिविटी ख़त्म हो जाएगी फिर दूसरी पार्ट ऑफ लैंड में जाएंगे और सो ऑन, वो ऐसे माइग्रेट करते रहते हैं। वर्टिकल फार्मिंग एक तरह का हाइड्रोपोनिक्स होता है। What is hydroponics, what is vertical farming? जहाँ पे आप वर्टिकली जैसे आपने ऐसे बना दिया और यहाँ पे जैसे एक लेयर बना दी, उसके ऊपर एक लेयर, उसके ऊपर, मतलब वर्टिकल तौर पे हो रहा है, मतलब कि इसमें ज़मीन का कम यूजेस होता है, ज़मीन का सॉइल का उतना यूज़ होगा नहीं, इसी वजह से हाइड्रोपोनिक्स में वाटर का यूज़ ज़्यादा होता है। That is why it is called as hydroponics. Terrace farming और सब कुछ मैंने आपको पहले भी पढ़ा रखा है, MTS के रिव्यू के टाइम पे पूरा सब कुछ समझाया था, मैं फिर से उसको नहीं बताने वाला हूँ। टेरेस में थोड़ा सा ये समझो, जो हिली एरियाज होते हैं वहाँ पे होता है आपका टेरेस फार्मिंग, ठीक है। सबसिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है, मिक्स्ड फार्मिंग क्या होती है, ऑल्टरनेट क्रॉपिंग क्या होती है, मिक्स्ड क्रॉपिंग क्या होती है, सब कुछ बता चुका हूँ, ठीक है। मैं फिर से उस चीज़ को रिपीट नहीं करने वाला हूँ। In which state is the festival of Gudi Padwa specially celebrated? Gudi Padwa का त्यौहार किस राज्य में विशेष रूप से मनाया जाता है? गोवा, उड़ीसा, पंजाब या फिर महाराष्ट्र? तो गुड़ी पड़वा ये न्यू ईयर का फेस्टिवल है जो महाराष्ट्र में मनाया जाता है। विशु मनाया जाता है कहाँ पे? केरल में। उगाड़ी आपका मनाया जाता है आंध्रा में। पुथांडू मनाया जाता है तमिलनाडु में। सारी चीज़ें आपको याद होना चाहिए। हशी रोज रोश हशाना ये ज्यूस कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है। पटेटी, पटेटी कौन सी कम्युनिटी सेलिब्रेट करती है नवरूज़ के रूप में, ज़रा बताइए। पटेटी नवरूज़ कमेंट में जल्दी से बताइए।
और ये जो कल्टीवेशन वल्टीवेशन है, ये अगर कोई कोई और क्वेश्चन आएगा तो मैं करवा दूंगा, ठीक है। दिल पे मत ले लेना कि सर बोलने बताएंगे नहीं, यार बता चुके हैं इसलिए बोल रहे हैं, ठीक है। और आगे मैं आपको कोई और क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पे रिवाइज हम लोग कर लेंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे जगह भी नहीं बची और ना ही मेरे हाथों में उतनी अभी ताकत बची है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, number of players in handball. Handball में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पाँच होती है, छः होती है, सात होती है या फिर नौ होती है, जरा बताइए। तो sports terms, number of players, इस पर अभी MTS में रिसेंट में क्वेश्चन आ रहे हैं, that is why ये थोड़ा सा करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और इसी वजह से मैं इस पर जोर भी दे रहा हूँ। हु बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र में तमाशा और लेजिम, बिल्कुल लेजिम और साथ साथ लावनी भी याद रखेंगे, ला, लावनी, लेजिम, तमाशा, बिल्कुल सही है। नेहा चौधरी, कृपा, पारसी, हम्म, पारसी कम्युनिटी आपकी सेलिब्रेट करती है जो पटेटी या फिर नवरोज़ होता है, ठीक है, पारसी कम्युनिटी। आगे बढ़ते हैं, number of players in handball. अब कई तरह की बॉल होती हैं, कई तरह की बॉल होती हैं। एक तो होती है बास्केट वाली बॉल, एक होती है वॉली वॉलीबॉल, एक होती है हम्म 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 कौन सी होती है, एक और होती है हैंडबॉल तो होती है, चलो हैंडबॉल लिख लेते हैं। और एक बॉल मुझे और याद नहीं आ रही, एक और बॉल होती है बास्केटबॉल, वॉलीबॉल और बेसबॉल, हम्म बेसबॉल होती है, ठीक है, हैंडबॉल और बेसबॉल। और मैं क्यों सबको लिखवा रहा हूँ इनको, और मैं जानबूझ के क्वेश्चन लाया हूँ ताकि मैं सबको तुम्हें कि ऑर्डर में मैंने लिखा है इसको ऑर्डर में याद, मतलब इसको ऐसे याद रखो। पांच बास्केट हैं, पांच टोकरी हैं, उनमें छः वॉलीज हैं, हाथ है हमारे पास सात और बेस है हमारे पास नौ। पाँच छः सात आठ ऑर्डर में याद रख लो, पाँच छः सात आठ, और बस याद रख लेना कि आठ नहीं लास्ट में नौ है बस। और इसको ऑर्डर में याद रख लो, बी वी एच बी, या फिर बास्केट टोकरी लाए, टोकरी में वॉली रखी, वॉली में हाथ घुसेड़ा और उसमें बेस बना दिया, बस बेबी को बेस पसंद है, ठीक है। अब हाथ हमें यूज़ करना नहीं पड़ेगा क्यों, क्योंकि हमें बेस मिल चुका है, ठीक। आंसर यहाँ पे क्या होगा, handball, option number third seven. अब कभी आप ये बॉल वाले नहीं भूलोगे, चाहे बास्केटबॉल आ जाए, चाहे वॉलीबॉल, कबड्डी, ये सब तो सबको पता होता है, कबड्डी में नहीं पता होता, हॉकी में तो पता होता है। ज़रा बताओ कबड्डी में कितने होते हैं, देखते हैं कितने लोगों को पता है, कितने लोग यहाँ पे देखते हैं कबड्डी प्रीमियर लीग वाला। अगले क्वेश्चन पे आते हैं twenty four, the birthday of Prophet Muhammad is also celebrated by the name of. पैगंबर मोहम्मद का जन्मदिन हम किस रूप में सेलिब्रेट करते हैं? ईद उल आधा, ईद उल फितर, रमदान या फिर मौलिद अल नबी। हाँ, थोड़ा सा ट्रिक आपको रिलेट करके याद करनी चाहिए। अब वो ट्रिक अच्छी भी हो सकती है, गंदी भी हो सकती है, लेकिन हमें बस याद होना चाहिए। सात बिल्कुल सही है सभी का, ठीक है। तो याद ऐसे रखो कि कबड्डी में जो है <laughs> अब मेरे दिमाग में कुछ और चल रहा है लेकिन मैं आपको बता नहीं सकता हूँ। खैर बस इतना याद रखो, कबड्डी जो है उसमें सात प्लेयर्स होते हैं, ठीक है। The birthday of prophet Mohammad किस, किस रूप में सेलिब्रेट होता है? मौलिद अल नबी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर होगा। मैंने आपको मुस्लिम धर्म में न्यू ईयर कब सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सा महीना होता है जब हम न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं, वो आपको बताना है। तो मोहम्मद इन जो इनके हैं मुस्लिम धर्म में होते हैं, तो 571 एडी में, 500 कहीं इकहत्तर है कहीं सत्तर है, 570 या फिर 571 एडी में मक्का में इनका जन्म हुआ था। और मदीना, आपने सुना होगा मक्का मदीना, मक्का में जन्म हुआ था, मदीना में इनकी डेथ हुई थी। अब इनके जो सिक्सटी थर्ड बर्थडे था, तिरसठवें जन्म दिवस पे इनकी जो है मृत्यु हो गई थी। और, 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 और न्यू ईयर याद रखना हिजरी के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, हिजरी के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। और ये मुहर्रम, मुहर्रम पहला इनका न्यू पहला महीना होता है साल का, हिजरी के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। या फिर रबी अल अव्वल, रबी अल अव्वल। आखिरी क्वेश्चन आज का सात करोड़ रुपए के लिए आपकी स्क्रीन पे ये रहा। Which of the following functions of government budget is associated with the distribution of income? सरकारी बजट का निम्नलिखित में से कौन सा कार्य आय के वितरण से संबंधित है? एलोकेशन फंक्शन, रीडिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, आवंटन समारोह या फिर मतलब वही है आवंटन समारोह या फिर पुनर्वितरण समारोह। थोड़ा सा नहीं, काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि which of the following functions of government budget is associated with distribution of income. Income distribution से कौन संबंधित है? एलोकेशन जो फंक्शन होता है बजट में, सबसे पहले तो बजट से आपको याद आना चाहिए कि आर्टिकल नंबर 112 में हमारा बजट वर्ड नहीं मेंशन्ड है। क्या मेंशन्ड है? एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, वार्षिक वित्तीय विवरण मेंशन्ड है। और बजट हमारा प्र-, कौन प्रेजेंट करता है आपको जान, जानते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर प्रेजेंट करते हैं। और आपको अच्छा कमेंट में जल्दी से ये बताना कि कब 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 हमारा जो रेलवे बजट है और जो जनरल बजट है उन दोनों को मर्ज किया गया था। विवेक देबरॉय कमेटी बैठी थी, एक पहले जनरल एक्वर्थ कमेटी बैठी थी, एक्वर्थ कमेटी, उसने बोला था अलग कर दो, 1921 में अलग हो गया, रेलवे बजट अलग और जनरल बजट अलग। फिर मर्ज कब हुआ था, किस ईयर में, आपको बताना है। तो एलोकेशन जो फंक्शन होता है इसमें डिफरेंट सेक्शंस में, जैसे कि कैपिटल जो हमारा एक्सपेंडिचर है वो इतना इतना होगा, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर इतना होगा, यानी कि उसमें एलोकेट किया जाता है। वो रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम नहीं है। रीडिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन जो है that is associated with distribution of income. सिर्फ ऑप्शन नंबर से ये स्टेटमेंट, ये जो सेकंड है यही सही आंसर होगा, option number third only two. Redistribution function is associated with the distribution of income, ठीक है। और 25 क्वेश्चन होते हैं खत्म, लेकिन क्वेश्चन ऑफ द डे तो नोट कर लो, और किसने कितना स्कोर किया ये भी अब बताता करो, ठीक है। क्वेश्चन ऑफ द डे आपके लिए ये है कि महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र ने जो अभी खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए थे भोपाल में, एमपी में, उसमें महाराष्ट्र ने टोटल कितने मेडल्स जीते हैं, number of medals won by Maharashtra, ये आपको कमेंट में बताना है, आपका होमवर्क है ये, ठीक।
हाँ, हॉट सीट पे बैठे हैं 140 स्टूडेंट। <laughs> हाँ सर, MTS वाला क्लास डिसकंटिन्यू क्यों कर दिया? यही, यही तो दिक्कत है। <laughs> क्योंकि आप में से ज़्यादातर लोग ये बोल रहे थे कि सर SSC CGL का डिस, ये PYQ सीरीज़ क्यों डिसकंटिन्यू कर दिया। डिसकंटिन्यू क्या कर दिया, अभी एक्चुअल में थोड़ा सा मेरे ऊपर भी प्रेशर है, CDS का भी क्लास लेना था सुबह, ठीक है, एयरफोर्स वालों का भी एग्जाम है, 20 को एग्जाम है, थोड़ा सा भी रुक जाओ 20 मई तक, 20 मई के बाद थोड़ा सा आपको और चीज़ें एक्स्ट्रा मिलने लगेंगी, चिंता मत कीजिए कीजिए, ठीक है। बस 20 तारीख का थोड़ा इंतज़ार करिए, उसके बाद आपको सारी चीज़ें। Please continue MTS analysis. Argha Roy, Argha Roy बिल्कुल यार, अ, ऐसा किया जाए क्या कुछ, वैसे टाइम का थोड़ा सा काफ़ी शॉर्टेज पड़ जाता, नहीं मैं करवाना तो तुम लोग को बहुत कुछ चाहता हूँ, ठीक है, करवाना तो आप सबको खुश नहीं कर सकते ना। हाँ कल है एग्ज़ाम MTS का, अच्छा अरे आराम से दो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, फोड़ क्या हो गया आप लोग एग्ज़ाम, ठीक है। बस चीज़ें एक बार रिवाइज़ कर लेना, जितने भी आपके नोट्स हैं उन सबको एक बार रिवीजन मार लेना अच्छे से, और बाकी तो हम लोग चीज़ें और एक्स्ट्रा करेंगे, बट वही है थोड़ा सा मुझे और टाइम दो, है ना। अ, मोहम्मद एजाज़, ICR क्लासेस मैथ्स की भी हैं उसमें, जीके की भी हैं, सोशल साइंस की भी है, साइंस की भी है, इंग्लिश की भी आज आप, आप लोगों की डल जाएंगी, करंट अफेयर का पीडीएफ भी आज आप लोगों को मिल जाएगा। सर मेरा एग्ज़ाम कानपुर में, अच्छा अनुराग कहाँ पे कानपुर में? करंट अफेयर का कैसे क्या करें अंकिता? करंट अफेयर का किस MTS exam के लिए पूछ रहे हैं फिर CGL के लिए? बिकॉज, uh, CGL के लिए तो वही है, थोड़ा डिसकंटिन्यू हो गया था, एक वीक में तबीयत सही नहीं रही, फिर कल टाइम नहीं मिला, लेकिन अभी रिसेंट में आपका अगले वीक से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो 55, uh, सर मेरा एग्ज़ाम कानपुर में है, आपके यहाँ आ जाओ। बिल्कुल आ जाओ अनुराग। लगभग सभी क्वेश्चन तो इस वाले से हो ही जा रहे हैं, फिर भी सेपरेट क्यों चाहिए? बिल्कुल। चलो भैया पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है, PARMAR SSC Telegram पे। बाकी मिलते हैं कल इसी टाइम पे डेली सेवन पी एम पे, ठीक है, विद लेक्चर नंबर 28। ऑलराइट, चलिए थैंक यू सभी को, और लेक्चर को भाई लाइक और शेयर वगैरह भी कर दिया करो सभी लोग, ठीक है।